संकल्प 17 बीपीएससी, जहां आपको मिलेंगे 450 प्लस लाइव और recorded classes, 700 plus mock test, 1000 plus study notes, Bihar special GK, current affairs, answer writing sessions, weekly live guidance session. आपके प्रिय शिक्षकों से पढ़िए। डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर क्लिक कीजिए और 17 बीपीएससी की जंग जीतने के लिए तैयार हो जाइए।
नमस्कार दोस्तों, very good evening to all of you. Testbook SuperCoaching में आप सभी का स्वागत है, सभी का welcome है। जैसा कि दोस्तों JPSC प्रीलिम्स एग्जाम्स का शिफ्ट वन और शिफ्ट टू यानी कि दोनों पेपर आपके कंडक्ट हो चुके हैं और अब टाइमिंग है एक सटीक एनालिसिस का, एक बहुत ही शानदार तरीके से जो आपका पेपर वन है यानी कि शिफ्ट वन जो आपकी हुई है और शिफ्ट टू हुई है, इसका शानदार विश्लेषण लेकर के आ गई हमारी पूरी टीम, यानी कि SuperCoaching Testbook में एक आपको शानदार सटीक विश्लेषण मिलेगा। हालांकि ऐसी खबरें आ रही हैं कि JPSC प्रीलिम्स एग्जाम्स जो आपका है, ठीक है, इसका पेपर लीक हो गया है, तो वो बात की बात है कि लीक हो गया है, उसको भी ध्यान में रखा जाएगा। बट पहले अपना जो है कि जो क्वेश्चंस आपके पूछे गए हैं यहाँ पर, उन क्वेश्चंस पर हम यहाँ पर पढ़ें, ठीक है गाइस। तो चलिए, बिल्कुल एग्जाम आपका अच्छा गया है, बहुत ही अच्छी बात है। तो शानदार तरीके से यहाँ पर हम एनालिसिस करेंगे, विश्लेषण करेंगे जो क्वेश्चंस आपके पूछे गए हैं। एक सटीक एनालिसिस होगा, भले ही लेट से ही, लेकिन बहुत ही शानदार तरीके से हम यहाँ पर एनालिसिस करेंगे। तो चलिए दोस्तों, JPSC प्रीलिम्स एग्जाम्स का जो आपका पेपर वन यानी कि शिफ्ट वन में जो आपका पेपर हुआ इसका एनालिसिस करेंगे। गाइस क्वेश्चन नंबर वन जो आपका है, पहला प्रश्न आपके सामने है। आप देख सकते हैं कि क्वेश्चन नंबर वन जो आपसे पूछा गया था कि निम्न में से किस जीव से अंगोरा ऊन प्राप्त की जाती है। अंगोरा ऊन की बात की गई है। क्वेश्चन नंबर वन आपके सामने है। सभी लोग गाइस क्वेश्चन को पढ़ें, ठीक है, ऑप्शन पढ़ें और बिल्कुल आंसर दें। आपने देखा होगा कि साइंस के सेशन में मैंने ये क्वेश्चन कितनी बार आपको कराया है। ऊन जो एक आपका क्या है, रेशा है, जो कि प्लांट और एनिमल से मिलता है, ठीक है। ऊन जो आपका है, ठीक है, प्लांट से मिलता है, ठीक है। जंतु रेशा आपका और पादप रेशा, जैसे कि आप देखते हैं पौधों से मिलने वाला रेशा कपास, और ऊन जो आपका किससे मिलता है, जंतुओं से मिलने वाला रेशा है। ऊन हमें मिलता है किससे, भेड़ से, बकरी से, खरगोश से। तो यहाँ पर क्वेश्चन जो आपका किया गया था कि अंगोरा ऊन जो आपका है ये किससे प्राप्त होता है, ये आपको बताना है। क्वेश्चन जो आपका है आपके सामने है गाइस, क्वेश्चन पढ़ें, ऑप्शन पढ़ें, आंसर दें। तो यहाँ पर राइट आंसर जो आपका होगा अंगोरा ऊन हमें जो प्राप्त होता है किससे प्राप्त होता है, खरगोश से प्राप्त होता है। और ये क्वेश्चन मैंने आपको बहुत बार करवाया है, कई बार करवाया है। तो क्वेश्चन नंबर वन का आंसर जो आपका होगा क्या हो जाएगा गाइस, खरगोश, ठीक है। खरगोश से प्राप्त आपका ये ऊन होता है, यानी कि इसका राइट आंसर सी होगा। ये देखो पेपर में पहले से मार्क है, लेकिन मैं रेड पेन से मार्क करूंगा, उसको आंसर आप लोग समझिएगा, क्लियर, ठीक है। देखो ऊन हमें भेड़ से भी मिलता है, बकरी से, जैसे पश्मीना ऊन, आपने पढ़ा होगा पश्मीना ऊन, ठीक है, पश्मीना कोई बकरी या भेड़ नहीं है, एक क्या है ऊन, पश्मीना ऊन भेड़ और बकरी से, और अंगोरा ऊन जो हमें मिलता है किससे मिलता है, खरगोश से। तो राइट आंसर, ठीक है, आंसर जो आपका होगा क्या हो जाएगा, सी। और ये क्वेश्चन मैंने करवाया है पुराने जो सेशंस हैं उसमें आप देखिएगा। गाइस दूसरा क्वेश्चन आपसे पूछा गया था रैम के बारे में कौन सा कथन सही नहीं है। रैम, रैम के बारे में क्वेश्चन किया गया था आपका कि कौन सा कथन सही नहीं है, ये पूछा गया था भाई। रैम यानी कि पूरा नाम जो आपका होता है रैंडम एक्सेस मेमोरी, ये क्वेश्चन आपके सामने है। रैम के बारे में निम्न में से कौन सा कथन सही नहीं है। रैम एक अस्थायी भंडारण क्षेत्र है, ये तो भाई सही लिखा है। रैंडम एक्सेस मेमोरी यानी कि एक ये क्या होती है आपकी टेम्परेरी मेमोरी है, परमानेंट नहीं है, मतलब ये क्या है आपका अस्थायी भंडारण क्षेत्र यानी कि टेम्परेरी स्टोरेज एरिया है, ये तो सही लिखा है। रैम एक हार्ड डिस्क स्टोरेज की तरह है, ठीक है। इसके बाद रैम एक वाष्पशील वोलाटाइल मेमोरी है, ये भी सही लिखा है। और रैम में भंडारित सूचनाएं कंप्यूटर के ऑफ होने पर उड़ जाती है। जैसे ही आपने सिस्टम को ऑफ किया, रैम में जो आपकी सूचनाएं स्टोर होती हैं वो क्या हो जाती है, उड़ जाती है। मतलब ए, सी और डी ये तो सही लिखे हैं, लेकिन जो आपका आंसर होगा बी कि रैम एक हार्ड डिस्क स्टोरेज की तरह है, बिल्कुल नहीं है ये, क्योंकि रैम में जो आपकी सूचनाएं होती है सिस्टम के ऑफ होती ही क्या हो जाती है, बंद हो जाती है। तो यहां पर राइट आंसर, ठीक है, एक राइट आंसर जो आपका होगा क्या हो जाएगा, बी, यानी कि क्वेश्चन नंबर जो आपका टू है इसका करेक्ट आंसर आपका बी हो जाएगा कि रैम एक हार्ड डिस्क स्टोरेज की तरह है, ये लिखा है जबकि नहीं है, क्योंकि एक ये वाष्पशील वोलाटाइल मेमोरी है, टेम्परेरी मेमोरी है, और जैसी सिस्टम ऑफ होता है ये क्या है, बंद हो जाता है। क्वेश्चन नंबर थर्ड है आपका तीसरा प्रश्न जो आपसे पूछा गया था। तीसरे क्वेश्चन की हम चर्चा करेंगे। तीसरा प्रश्न जो आपका है यहां पर आप देखेंगे क्वेश्चन नंबर थर्ड ये लिखा हुआ है आपके सामने, तो इसको बिल्कुल आप देख सकते हैं गाइस। यहां पर तीसरे क्वेश्चन को आपको देखना है। तीसरा प्रश्न आपका है, किसी की शिकायतों को व्यक्त करने के लिए किस वेबसाइटों का प्रयोग, किसी की शिकायतों को व्यक्त करने के लिए वेबसाइटों का प्रयोग कहलाता है। Using website to pour out one's grievance is called. किसी की शिकायतों को व्यक्त करने के लिए, ठीक है, वेबसाइटों का प्रयोग कहलाता है, क्या कहते हैं इसे? वेब प्ली कहते हैं या वेब हेट कहते हैं या साइबर रोटिंग कहते हैं या साइबर वेंटिंग कहते हैं। क्वेश्चन नंबर जो आपका तीसरा ये आपसे पूछा गया था, ठीक है। जल्दी से फटाफट क्वेश्चन पढ़ें, ऑप्शन पढ़ें, आंसर दें गाइज, और सभी लोग सेशन को शेयर कर दीजिए ताकि ज्यादा से ज्यादा लोग जुड़ें। एक शानदार सटीक विश्लेषण आपके सामने है और बिल्कुल शानदार तरीके से जितने भी क्वेश्चन हैं आपको बताए जाएंगे। चार पांच क्वेश्चन जो आपके डाउटफुल हैं उनको थोड़ा सा स्केप आउट किया जाएगा, वो आयोग पर डिपेंड करेगा, ठीक है, तो इसलिए यहां पर आंसर देना है।
जल्दी से क्वेश्चन पढ़ें, ऑप्शन पढ़ें, आंसर दें गाइस जो भी सेशन में जुड़े हैं। तो देखिए यहां पर लिखा है कि किसी की शिकायतों को व्यक्त करने के लिए वेबसाइटों का प्रयोग कहलाता है साइबर वेंटिंग। क्या कहते हैं इसको? साइबर वेंटिंग कहते हैं, यानी कि डी आंसर होगा क्वेश्चन नंबर थर्ड का। क्या बोला जाता है? साइबर वेंटिंग। तो यहां पर आंसर आपका होगा साइबर वेंटिंग, यानी कि डी आपका राइट आंसर होगा, डी करेक्ट आंसर आपका रहेगा। इसके बाद देखिए दोस्तों क्वेश्चन नंबर फोर, चौथा प्रश्न जो आपसे पूछा गया था सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट, यहां पर पूछा गया था सीपीयू जो आपका है, चौथे क्वेश्चन में सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट का कौन सा अंग गणना करता है, मतलब सीपीयू का कौन सा पार्ट, विच पार्ट गणना, ठीक है, विच पार्ट ऑफ सीपीयू, ठीक है, work calculating unit, which part of central processing unit perform calculation, which part calculation को परफॉर्म करता है, कैलकुलेशन, तो कैलकुलेशन को परफॉर्म करने वाला आप जानते हैं जिसे हम शॉर्ट में एएलयू कहते हैं, अर्थमेटिक लॉजिकल यूनिट, एएलयू के नाम से जानते हैं, अर्थमेटिक लॉजिकल यूनिट। यानी क्वेश्चन नंबर फोर का आंसर आपका क्या हो जाएगा, चौथे का आंसर यहां पर आपका डी हो जाएगा, arithmetic logical unit question number four का। ठीक है, क्लास चल रही है, रिज्वाइन कर ले सभी लोग, क्लास कंटिन्यू है। क्वेश्चन आउट हो गया, कोई बात नहीं, देखिए क्वेश्चन पेपर आउट हो गया है वो अलग बात है, जैसा कि अभी खबर आ रही है, लेकिन अगेन पेपर भी होगा। और यहां पर ये क्वेश्चन यदि हम करेंगे तो हमें कुछ क्वेश्चन पढ़ने को ही मिल रहा है, इससे कोई नुकसान नहीं है। आउट हो गया है वो जांच होगी, जैसा डिसीजन होगा पेपर क्या होगा, कैंसिल होगा, अगेन एग्जाम होगा। तो यहां पर जो क्वेश्चन पूछे गए आपको पता चलेगा ना कि भाई jpsc में क्वेश्चन का लेवल क्या था। तो देखो ये चार क्वेश्चन जो आप देख रहे हैं बहुत सिंपल क्वेश्चन थे आपके, ये चार प्रश्न जो आपके हैं बहुत इजी क्वेश्चन थे आपके। यहां पर आपने जो देखे तो यहां पर सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट सीपीयू का विच पार्ट कैलकुलेशन परफॉर्म करता है, एएलयू। चौथे क्वेश्चन का आंसर आपका क्या हो जाएगा, एएलयू आपका हो जाएगा। अगला प्रश्न देखेंगे हम, क्वेश्चन नंबर जो आपका फाइव, आईसीएआर दिवस कब मनाया जाता है? क्वेश्चन नंबर फाइव, ठीक है, आईसीएआर दिवस की बात की गई है कि ये कब मनाया जाता है। यहां पर देखेंगे पांचवें प्रश्न को हम पढ़ेंगे, आईसीएआर दिवस कब मनाया जाता है? ठीक है, पांचवा प्रश्न आपके सामने है, आईसीआर दिवस यानी कि जो आपका है Indian Council for Agriculture Research की हम बात करेंगे, तो ये आईसीआर दिवस ये कब मनाया जाता है ये आपको बताना है। पांचवा प्रश्न आपके सामने है, तेईस दिसंबर को, सोलह जुलाई को, या बाईस अप्रैल को, या तेईस नवंबर को। पांचवा प्रश्न गाइस, क्वेश्चन पढ़िए, ऑप्शन पढ़िए, आंसर दीजिए सभी लोग। आईसीएआर दिवस, तो आईसीएआर दिवस मनाया जाता है आपका सोलह जुलाई को। ICAR Indian Council for Agriculture Research, ठीक है, यदि हम यहां पर देखें ये इसका वैसे यहां पर नाम है, लेकिन यहां पर जो आपका आईसीएआर दिवस जो आपका है ये सेलिब्रेट किया जाता है सोलह जुलाई को मनाते हैं। कब मनाते हैं? सोलह जुलाई को मनाते हैं। तो राइट आंसर यहां पर आपका क्वेश्चन नंबर जो आपका पांच है इसका क्या हो जाएगा, सोलह जुलाई हो जाएगा। पढ़िएगा निकाल करके आईसीआर दिवस। देखो ये बहुत ही स्टैटिक टाइप के क्वेश्चन थे, इजी क्वेश्चन थे आपके।
ठीक है, किसान दिवस अलग है आपका। ठीक है, हम आईसीआर की बात कर रहे हैं तो आईसीआर जो आपका डे है ये सिक्सटीन्थ ऑफ जुलाई को क्या है, सेलिब्रेट किया जाता है, 16 जुलाई को सेलिब्रेट किया जाता है, मनाया जाता है। ओके गाइस, अगला क्वेश्चन है आपका, चावल का वैश्विक जीन बैंक कहां स्थित है? अब यदि भारत में बात करते हैं कि राइस रिसर्च इंस्टीट्यूट तो नाम सामने आता है कटक का, लेकिन यहां पर क्या लिखा, वैश्विक यानी कि global gene bank of rice, वैश्विक, ठीक है, वैश्विक संस्थान कहां पर है? मनीला में है। मनीला कहां पर है आपका? फिलीपाइंस में है। ये गलत करके आए हैं लोगों ने, कटक लगा दिया है, कटक नहीं है इसका आंसर, इसका आंसर क्या होगा? मनीला। ठीक है, मनीला। क्या पूछा? वैश्विक, वैश्विक यानी कि इंटरनेशनल, नेशनल पूछे तो आपका कटक ओडिशा में, और यदि नेशनल पूछता है तो आपका कहां पर है? वैश्विक पूछा इंटरनेशनल यानी ग्लोबल। ठीक है, वैश्विक जीन बैंक ऑफ राइस ये आपका कहां पर है? मनीला फिलीपाइंस में है, मनीला फिलीपाइंस में, याद रखिएगा। ठीक है, इंडिया की बात करेंगे तो कटक ओडिशा में, लेकिन वैश्विक की बात करेंगे तो फिलीपाइंस में। तो छठवें प्रश्न का आंसर आपका क्या होगा? ए आपका हो जाएगा। तो यहां पर देखो पांचवें का 16 जुलाई है और छठवें क्वेश्चन का चावल का वैश्विक जीन बैंक स्थित है कहां पर? फिलीपाइंस में है। ठीक है, फिलीपींस में, याद रखिएगा। ठीक है, बिल्कुल वैश्विक पूछा भाई, वैश्विक पूछेगा तो फिलीपींस आपका होगा। अगला क्वेश्चन है आपका क्वेश्चन नंबर सेवन, सातवां प्रश्न आपका है, बिल्कुल आपके सौ क्वेश्चन और इनका एक सटीक एनालिसिस मैं लेकर के आया हूं, बिल्कुल सही तरीके से इन क्वेश्चन को हमें करना है यहाँ पर। ठीक है, याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर जो आपका है सिक्स है आपका, ठीक है, सेवन है। सातवां प्रश्न आपका लिखा है, गन्ना है कम दीप्तिकाल पौधा, अधिक दीप्तिकालीन पौधा या उदासीन दीप्तिकालीन पौधा या दीप्तिकालीन के प्रति उदासीन पौधा। ये आपको बताना है कि गन्ना है, गन्ना किस प्रकार से है यहां पर बताएंगे। Sugar cane is short day plant, long day plant या डे ड्यूरल जो आपका है प्लांट, या फिर फोटो इंसेंटिव प्लांट, यहां पर बताएंगे। तो आप जानते हैं कि गन्ना एक क्या है, ईयरली क्रॉप है, और गन्ना के लिए एक लंबे समय की क्या है रिक्वायरमेंट होती है, एक लॉन्ग टर्म चाहिए होता है। तो यहां पर आप आंसर दे सकते थे, ठीक है, यहां पर आंसर आप दे सकते थे कि गन्ना एक अधिक दीप्तिकालीन पौधा है। मक्के के भ्रूणपोष में कितने गुणसूत्र पाए जाते हैं? इजी क्वेश्चन, 20 होते हैं, 10 पेयर, 10 पेयर, और होते कितने हैं टोटल 20 मक्के के। How many chromosomes are found in the, ठीक है, endosperm of maize, endosperm of maize यानी कि मक्के के भ्रूणपोष में 20 गुणसूत्र होते हैं, जो कि पेयर में कितने होते हैं आपके 10 होते हैं। पेयर में कितने होते हैं आपके 10 होते हैं, याद रखिएगा। तो यहां पर देखो आंसर क्या होगा आठवें प्रश्न का, आपका आंसर आपका हो जाएगा आठवें क्वेश्चन का आप बताएंगे, ठीक है, आंसर होगा आपका 20। अगला क्वेश्चन था आपका क्वेश्चन नंबर 9, नौवां प्रश्न था आपका जो पूछा गया था। नाइन्थ क्वेश्चन की ओर जाएंगे आप।
व्यावसायिक खाने योग्य गेहूं में निम्न में से कौन से जीनोमिक स्थिति पाई जाती है? कॉमर्शियल इडेबल जो आपका क्या है वीट है, कॉमर्शियल इडेबल जो आपका वीट है इसमें कौन सी जीनोमिक स्थिति पाई जाती है? तो जो आपका कॉमर्शियल इडेबल क्या है वीट है, इसमें जो जेनोमिक कंडीशन है आपकी एबीडी, एबीडी आपकी होती है, तो राइट आंसर इसका डी होगा, एबीडी। ये तीन आपके जीनोम्स कॉमर्शियल जो आपका ठीक है इडेबल वीट है इसमें आपके एबीडी आपके क्या पाए जाते हैं, जेनोमिक स्थिति पाई जाती है, तो राइट आंसर आपका डी होगा। तो यहां पर गाइस जो आपके क्वेश्चन थे इनका करेक्ट आंसर ठीक है गन्ना अधिक दीप्तिकाल पौधा बी आंसर होगा। मक्के के भ्रूणपोष में 20 गुणसूत्र आपके होते हैं और व्यावसायिक खाने योग्य गेहूं में कौन सी जीनोमिक स्थिति पाई जाती है, एबीडी पाई जाती है, तो डी राइट आंसर होगा। डी आपका क्या होगा, करेक्ट आंसर होगा गाइस, याद रखिएगा। सभी लोग दोस्तों जो भी सेशन में जुड़े हैं सेशन को शेयर लाइक करते जाइए ताकि और भी लोग जुड़े। शानदार क्वेश्चंस पूछे गए हैं JPSC prelims exam शिफ्ट वन में, और बिल्कुल आज के समय में देखिए बदलाव, सारी चीजें बदलाव पर आधारित हैं, ठीक है, और पैटर्न बदलता है। देखो कोई ज्यादा टफ क्वेश्चन नहीं है, लेकिन प्रैक्टिस, जितनी ज्यादा आप प्रैक्टिस करते हैं उतनी ज्यादा सफलता के नजदीक पहुंचते हैं। इसलिए मैं बोलता हूं कि प्रैक्टिस बहुत जरूरी है, प्रैक्टिस नहीं होगा तो कुछ भी नहीं होगा गाइस, प्रैक्टिस बहुत जरूरी है। अगला प्रश्न था देखो साइंस का क्वेश्चन, कितना शानदार प्रश्न पूछा गया था, शानदार भी है, ठीक है, साइंस से भी रिलेटेड है, थोड़ा एग्रीकल्चर से भी क्या है आपका जुड़ा हुआ है, कृषि से भी आपका क्या है जुड़ा है। क्वेश्चन नंबर जो आपका है, ठीक है, यहां पर देखेंगे दसवां प्रश्न जो आपका था, क्वेश्चन नंबर टेन जो आपसे पूछा गया था, ये पूछा गया था टेन नंबर का क्वेश्चन यहां पर कि क्षारीय भूमियों को सुधारा जा सकता है, क्षारीय भूमियों को सुधारा जा सकता है चूने के प्रयोग द्वारा, जिप्सम के प्रयोग द्वारा, खारे पानी के प्रयोग द्वारा या उपरोक्त में से कोई नहीं। क्षारीय भूमि यानी कि जो आपकी एल्कलीन सॉइल है इसको कैसे ट्रीटेड कर सकते हैं? Alkaline soil can be improved by the use of lime, by the use of gypsum, by the use of saline water या नन ऑफ the above. तो इसका राइट आंसर जो यहां पर आपका होगा किसके द्वारा, जिप्सम के द्वारा, बी आपका राइट आंसर होगा। कैसे ट्रीटेड करेंगे, जिप्सम के द्वारा करेंगे। अगला क्वेश्चन है आपका क्वेश्चन नंबर इलेवन, ग्यारहवां प्रश्न था आपका, निम्नांकित में से लोटा पठार पहाड़ की मुख्य पहचान क्या है? लोटा पठार, ठीक है, जो आपका क्या है लोटा पहाड़ है, लोटा पहाड़ कहां पर भाई, झारखंड में, इसकी मुख्य पहचान क्या है? विच ऑफ द फॉलोइंग, ठीक है, फॉलोइंग इन्फ्लुएंस द लोटा पठार, जो आपका लोटा पहाड़ है इसकी मेन पहचान क्या है? तो लोटा पठार की जो आपकी क्या है मेन पहचान है, ठीक है, मेन पहचान क्या है, प्रस्तरकालीन आदि मानवों का केंद्र। यहां पर पत्थर से बने आदि मानव के विभिन्न प्रकार के, ठीक है, औजार, ठीक है, औजार हैं, ठीक है, इसके अलावा और भी उपकरण हैं जो कि किससे निर्मित है आपके, ठीक है, पत्थर से निर्मित है। कहां पर आपका, झारखंड में है ये। तो राइट आंसर जो आपका होगा, ठीक है, क्या हो जाएगा, प्रस्तरकालीन, ठीक है, आदि मानवों का केंद्र। राइट आंसर आपका क्वेश्चन नंबर इलेवन का क्या होगा, बी हो जाएगा।
ठीक है गाइस, इसके बाद देखिए अगला प्रश्न था आपका बारहवां प्रश्न था, फिर इसके बाद आपका, ठीक है, तेरहवां प्रश्न था आपका, तेरहवां, बारहवां, इसके बाद तेरहवां। बारहवां प्रश्न आपका हिस्ट्री से रिलेटेड है, हिस्ट्री वाले सर आपको बताएंगे। अठारह सत्तावन की क्रांतिकारी गतिविधियों का प्रमुख केंद्र रोहिणी आज किस जिले में स्थित है? रोहिणी 1857 के रेवोल्यूशन में, ठीक है, क्रांतिकारी गतिविधियों का, ठीक है, प्रमुख केंद्र जिसका नाम रोहिणी है, आज ये किस जिले में है, कहां पर ये? झारखंड। देखो झारखंड हिस्ट्री से रिलेटेड ये क्वेश्चन आपका पूछा गया था, तो आज ये कहां पर आपका स्थित है? तो ये बिल्कुल आपका है कहां पर? देवघर में है। बिल्कुल राइट आंसर आपका सी होगा थर्टीन का, कि आपका कहां पर है? देवघर में है। तो गाइस देखो यहां पर जो आपके आंसर होंगे दसवें का जिप्सम, क्षारीय भूमियों को सुधारा जा सकता है जिप्सम के प्रयोग से, ठीक है। लोटा पहाड़ की मुख्य पहचान प्रस्तरकालीन आदि मानवों का केंद्र। बारहवां क्वेश्चन जो आपका हिस्ट्री वाले सर बताएंगे। और अठारह सत्तावन की क्रांतिकारी गतिविधियों का प्रमुख केंद्र देव रोहिणी कहां पर है? देवघर डिस्ट्रिक्ट में है। तो राइट आंसर आपका क्या होगा? देवघर डिस्ट्रिक्ट, करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा। ओके गाइस, अगला क्वेश्चन देखेंगे हम, क्वेश्चन नंबर, ठीक है, चौदहवां प्रश्न आपका है संथाल जनजाति के प्रमुख देवता। यहां पर बताना है कि जो प्रमुख देवता है संथाल जनजाति के प्रमुख देवता के बारे में आपको बताना है भाई कि इनके मेन देवता कौन है। आपने पढ़ा होगा कि संथालों के जो प्रमुख देवता हैं, who is the most important god of the Santhal tribe, ठीक है, संथाल ट्राइब के प्रमुख देवता आपके हैं मुरांग मुरु, ठीक है, याद रखिएगा मुरांग मुरु, ठीक है, मुरांग मुरु जो आपके हैं ये प्रमुख देवता हैं। हाँ भाई, साइंस बहुत इजी आया हुआ था, साइंस ज्यादा ऐसा टफ नहीं पूछा गया है, जो क्वेश्चन कराए गए हैं वही पूछा गया है। मुरांग मुरु आंसर आपका ए हो जाएगा। इसके बाद नेक्स्ट आपका है राजकुमारी कुष्ठ आश्रम अठारह सौ पंचानवे में किस शहर में स्थापित किया गया था? राजकुमारी कुष्ठ आश्रम, क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, पंद्रहवां प्रश्न आपके सामने है। पंद्रहवें प्रश्न का आंसर आपको बताना है कि जो आपका राजकुमारी कुष्ठ, ठीक है, आश्रम किस शहर में झारखंड में स्थापित हुआ था? तो इसका आंसर जो आपका होगा देवघर। कहां पर? देवघर में। तो क्वेश्चन नंबर जो आपका है संथाल जनजाति के देवता मुरांग मुरु, राजकुमारी कुष्ठ आश्रम, इसका आंसर आपका होगा देवघर। इसके बाद गाइस नेक्स्ट देखेंगे, आगे बढ़ेंगे हम। क्वेश्चन नंबर जो आपका है नाइनटीन, गिरिडीह को किस वर्ष रेलवे से जोड़ा गया था? गिरिडीह को किस वर्ष रेलवे से जोड़ा गया था, ये पूछा गया है क्वेश्चन आपका कि गिरिडीह जो आपका है इसको रेलवे से कब कनेक्ट किया गया था, रेलवे से इसे कब जोड़ा गया था बताना है। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन, गिरिडीह को रेलवे से, in which year was Giridih connected with the railway, railway से गिरिडीह को कब कनेक्ट किया गया था बताएंगे। ठीक है, बिल्कुल करंट अफेयर मस्त आया था आपका, ठीक है, करंट अफेयर मस्त आया था, साइंस ज्योग्राफी हिस्ट्री के क्वेश्चन भी बढ़िया आए थे। मतलब ये पेपर जो आपका शिफ्ट वन का है ना, ये ज्यादा टफ नहीं था, ज्यादा टफ नहीं था। यदि थोड़ी सी भी आप मेहनत करते ना दोस्तों तो बिल्कुल सौ में से कम से कम नब्बे करके जरूर आते, अभी भी अस्सी से कम करके नहीं आए होगे। अब कुछ लोग बोल रहे हैं सर क्या फायदा पेपर लीक हो गया, तो भाई हो जाने दो, उस पर वहां सरकार एक्शन लेगी, सरकार का डिसीजन होगा। लेकिन अभी हम पेपर देकर आए हैं तो हमारे पास हमारे पास तो पेपर नहीं आया था ना, हम तो दे के आए हैं, तो हमें अपना स्कोर देखना है ना कि कितना हमने क्वेश्चन किया है, कितना अटेम्प्ट किया है और हमारा कितना स्कोर है, ये जरूरी है। ठीक है, हाँ सारे क्वेश्चंस का एनालिसिस होगा, बिल्कुल सारे क्वेश्चन आपके रहेंगे। तो गिरिडीह को रेलवे से कनेक्ट किया गया था यहां पर 1871 में, ये लिखा हुआ आपका क्वेश्चन नंबर 19, 19 जो आपका है इसका आंसर आपका ए होगा, 1871 में कनेक्ट किया गया था। इसके बाद नेक्स्ट है आपका प्रसिद्ध तीर्थ स्थल पारसनाथ। प्रसिद्ध तीर्थ स्थल पारसनाथ निम्न में से किसके सबसे नजदीक है? तो ये मधुबन, ठीक है, पारसनाथ की हिल्स पर जो आपका है मधुबन प्लेस, ठीक है, ये भी आपका एक क्या टूरिस्ट प्लेस है, ये सबसे किसके निकट है? मधुबन के निकट है, ठीक है, मधुबन के क्या है निकट है। अगला क्वेश्चन था आपका पेयर मैचिंग वाला, यहां पर आपको बताना था कौन सा सही सुमेलित नहीं है, कौन सा सही सुमेलित नहीं है, ये आपसे क्वेश्चन किया गया था। क्वेश्चन नंबर 21 जो आपका था कि कौन सा सही सुमेलित नहीं है। विश्व वातावरण दिवस यानी कि विश्व पर्यावरण दिवस कब मनाते हैं? 5 जून को, बहुत बार बताया मैंने। विश्व पृथ्वी दिवस 22 अप्रैल को मनाते हैं, सही लिखा है। विश्व होम्योपैथी दिवस 12 मार्च, अंतरराष्ट्रीय योग दिवस 21 जून को मनाते हैं, ये भी हमें मालूम है। तो यहां पर गलत जो आपका है, ठीक है, गलत जो आपका है यहां पर विश्व होम्योपैथी दिवस जो आपका है वर्ल्ड होम्योपैथी डे, ये 10 अप्रैल को मनाते हैं, ठीक है, याद रखिएगा। ये 12 मार्च को नहीं मनाते हैं, कब मनाते हैं? 10 अप्रैल को मनाते हैं। तो यहां पर गलत जो आपका था, याद रखिएगा, गलत क्या था आपका, यहां पर याद रखेंगे विश्व होम्योपैथी दिवस, ये गलत था, यानी सी आंसर इसका होगा। ये 10 अप्रैल को हम मनाते हैं, 12 मार्च को नहीं मनाते हैं। कब मनाते हैं? 10 अप्रैल को। वातावरण या पर्यावरण दिवस 5 जून एक ही बात है। इसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन था सीखो कमाओ योजना, इसका नाम सुना होगा आप लोगों ने, ठीक है। सीखो 2023 में किस राज्य ने सीखो व कमाओ कार्यक्रम प्रारंभ किया था? युवाओं के लिए सीखो कमाओ कार्यक्रम, ठीक है, सीखो कमाओ कार्यक्रम 2023 में किस राज्य के द्वारा स्टार्ट किया गया था, यहां पर आपको बताना है। तो आंसर जो आपका होगा Madhya Pradesh, answer question number 22 का हो जाएगा आपका मध्य प्रदेश हो जाएगा। तो यहां पर आंसर जो आपके बनेंगे, गिरिडीह को रेलवे से जोड़ा गया था 1871 में। प्रसिद्ध तीर्थ स्थल पारसनाथ किसके निकट है? मधुबन के निकट है। विश्व होम्योपैथी दिवस ये आपका गलत था, ये मनाते हैं कब? 10 अप्रैल को मनाते हैं, 10 अप्रैल को मनाते हैं। और 2023 में सीखो कमाओ योजना किसने स्टार्ट की थी? मध्य प्रदेश सरकार ने स्टार्ट की थी युवाओं के लिए। तो यहां पर बिल्कुल राइट आंसर आपका हो जाएगा। तो ये सारे आंसर आपको मिलते जा रहे हैं, बस देखते जाइएगा आप लोग। क्वेश्चन नंबर आपका है नोबेल पुरस्कार। अब भाई देखो ये क्वेश्चन को थोड़ा टफ बनाया, यहां पर क्वेश्चन आपका पूछ लिया गया कब का? 2023 के नोबेल पुरस्कार वाला। कब वाला? कि 2023 में नोबेल पुरस्कार, ये पूछ लिया गया आपका।
Which of the following pair correctly matched, कि 2022 में नोबेल पुरस्कार जो मिले किन किन को मिले, ये थोड़ा सा क्वेश्चन यहां पर आपसे किया गया। इस क्वेश्चन को थोड़ा यहां पर टफ बनाया गया है, क्लियर। अब देखो स्वांते पाम्बो, इनको तो भाई किसके लिए मिला था? चिकित्सा के लिए, बिल्कुल मैं कंफर्म हूं। एलन एस्पेक्ट को भौतिकी के लिए मिला था और मॉर्टन मेंडल को किसके लिए? रसायन विज्ञान के लिए मिला था। मोर्टन मेंडल को रसायन विज्ञान के लिए, ठीक है, एलन एस्पेक्ट को भौतिकी के लिए और स्वांते पाम्बो को मेडि किसके लिए? मेडिसिन के लिए। एनी अर्नेक्स को किसके लिए मिला था? लिटरेचर के लिए मिला था। 2022 के नोबेल विजेताओं की लिस्ट उठा के देखिएगा तो एनी अर्नेक्स, जो ये क्वेश्चन पूछा गया आपके एग्जाम्स में, एनी अर्नेक्स को साहित्य का नोबेल मिला था, तो राइट आंसर यहां पर आपका होगा साहित्य, यानी डी आपका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है आपका, निम्न में से किस शहर में 20 अप्रैल 2023 को आयोजित वैश्विक बौद्ध शिखर सम्मेलन संपन्न हुआ था? वैश्विक बौद्ध शिखर सम्मेलन, क्वेश्चन नंबर जो आपका है 24, चौबीसवां प्रश्न है। चौबीसवां प्रश्न यहां पर आपको बताना है, क्वेश्चन नंबर 24 आपके सामने है, तो ये दिल्ली में हुआ था। 20 अप्रैल 2023 को आयोजित वैश्विक बौद्ध शिखर सम्मेलन संपन्न हुआ था, कहां पर? दिल्ली में, तो राइट आंसर इसका दिल्ली हो जाएगा। इसके बाद निम्नलिखित में से किस राष्ट्र के द्वारा 2023 में भारतीय राष्ट्रपति को उस देश की यात्रा के दौरान सबसे उच्च नागरिक सम्मान, ये देखो सम्मान आ गया, क्वेश्चन पूछ लिया गया, इसलिए बोलता हूं कि प्राइम मिनिस्टर या प्रेसिडेंट जहां पर भी विदेश यात्रा करें, यदि वो कहीं गए हैं तो भाई उनके बारे में जरूर पढ़ लो, क्योंकि एक ना एक क्वेश्चन यहां से आपसे पूछा जाता है। ये ऑर्डर जो सम्मान है, the grand order of the chain yellow star, the grand order of the chain of yellow star, ये सम्मान सूरीनाम का है। सूरीनाम की यात्रा पर जब गए थे, ठीक है, प्रेसिडेंट गए थे 2023 में, तब उनको ये सम्मान मिला था। कहां का है? सूरीनाम का है। तो राइट आंसर यहां पर क्या हो जाएगा? सूरीनाम। डी बिल्कुल आपका करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है बुक से रिलेटेड है, देखो भाई बुक से रिलेटेड, पुस्तक से संबंधित क्वेश्चन है आपका 26वां प्रश्न, द कॉलिशन ईयर्स पुस्तक के लेखक कौन है? भाई प्रणब मुखर्जी, हमारे भूतपूर्व राष्ट्रपति साहब कौन? द कॉलिशन ईयर्स पुस्तक के लेखक कौन है? प्रणब मुखर्जी हैं। केवल शशि थरूर पुस्तक लिखना नहीं जानते हैं भाई, हमारे और भी पॉलिटिशियंस हैं, ठीक है, वो लोग भी क्या करते हैं, पुस्तक लिखते हैं। तो यहां पर राइट आंसर होगा प्रणब मुखर्जी। तो यहां पर आंसर देखो जो हमें मिले, यहां पर देखिए सही मिला था नोबेल पुरस्कार में एर्नी अर्नेक्स साहित्य, ठीक है, वैश्विक बौद्धिक शिखर सम्मेलन दिल्ली में हुआ था। इसके बाद सूरीनाम की यात्रा के दौरान भारतीय राष्ट्रपति को वहां के सर्वोच्च नागरिक सम्मान the grand order of the chain of yellow star से सम्मानित किया गया था। और द कॉलिशन ईयर पुस्तक के लेखक कौन है? प्रणव दा हैं, यानी कि प्रणब मुखर्जी साहब हैं। गाइस देखो क्वेश्चंस स्टैटिक वाले भी पूछे जाते हैं, स्टैटिक क्वेश्चन भी आपके आते हैं एग्जाम्स में, याद रखिएगा।
ठीक है, स्टैटिक क्वेश्चन भी आपके पूछे जाते हैं, इसलिए इन पर भी हमें फोकस करना है। अब देखिए अगला है, नेक्स्ट है आपका उत्तरी अटलांटिक संधि संगठन नाटो। वाह, क्या शानदार क्वेश्चन आपसे पूछा गया, NATO, North Atlantic Treaty Organisation, इसके बारे में आप सभी ने पढ़ा होगा। नॉर्थ अटलांटिक ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन जो आपका है, जिसे हम क्या कहते हैं, नाटो कहते हैं, नाटो। अब नाटो के संदर्भ में आपको सही उत्तर देना है। इस संगठन में बयालीस सदस्य है, बिल्कुल गलत, बत्तीस सदस्य हैं। नाटो जो कि नॉर्थ अटलांटिक ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन है, बयालीस सदस्य नहीं है, कितने हैं, बत्तीस सदस्य हैं, साफ साफ गलत लिखा है। इसका हेडक्वार्टर ब्रुसेल्स में है, बिल्कुल सही लिखा है। कहां पर है, ब्रुसेल्स में, ठीक है, ब्रुसेल्स जो आपका है, ठीक है, ब्रुसेल्स यानी कि बेल्जियम, ब्रुसेल्स में इसका हेडक्वार्टर है, सही लिखा है। तो केवल दूसरा कथन सही है, यानी कि बी राइट आंसर होगा। बत्तीस सदस्य देश हैं और इसका ब्रुसेल्स बेल्जियम में क्या हेडक्वार्टर है, ठीक है, कहां पर है आपका ब्रुसेल्स, बेल्जियम में हेडक्वार्टर है, तो केवल बी यानी कि जो आपका है केवल दूसरा यानी बी राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है आपका जी ट्वेंटी। देखो एक ना एक क्वेश्चन यहां से आना ही आना था, जी ट्वेंटी से आना ही आना था कि जी ट्वेंटी के संदर्भ में निम्न कथनों में से कौन सा सही है। एक दिसंबर 2022 को भारत ने ऑस्ट्रेलिया से इसकी अध्यक्षता प्राप्त की थी। भारत को इसकी अध्यक्षता मिली थी, बिल्कुल मिली थी, लेकिन ये ऑस्ट्रेलिया से नहीं मिली थी। कहां से मिली थी? इंडोनेशिया से मिली थी। गलत कथन लिखा है, इंडोनेशिया से मिली थी। और जी ट्वेंटी का पहला शिखर सम्मेलन 2008 में कहां पर हुआ था? वॉशिंगटन में हुआ था, बिल्कुल सही लिखा है, तो इसका भी आंसर होगा केवल दो, यानी कि बी राइट आंसर आपका होगा। इंडोनेशिया से ली थी, ठीक है, बी राइट आंसर होगा। देखो बिल्कुल सटीक एनालिसिस और बिल्कुल आगे आगे बढ़ते जाएंगे, बिल्कुल टाइम ना लगाते हुए। एक शानदार क्वेश्चन जो कि अभी चर्चा में है, समान नागरिक संहिता, यूनिफॉर्म सिविल कोड, अनुच्छेद चवालीस, चार और चार, चार चार बराबर। देखो कैसे याद रखोगे, चार और चार बराबर, यानी कि समान नागरिक संहिता चवालीस यानी चार चार, चार चार बराबर चवालीस, आर्टिकल 44 सीधा सीधा आंसर था आपका, कुछ इसमें टेंशन नहीं लेना था। अगला क्वेश्चन जो आपका है, देखो ये थोड़ा सा डाउटफुल रहेगा। 2023 में संयुक्त राज्य अमेरिका के किस राज्य ने हाल ही में सरकारी स्कूलों में दीपावली के दिन अवकाश की घोषणा की थी? ये भाई पेंसिल्वेनिया राज्य था। कौन सा राज्य था? पेंसिल्वेनिया। लेकिन यहां पर लिखा है Los Angeles, Boston, Jersey, New York, ये तो सब अलग अलग उसमें आते हैं। यदि मैं बात करूं कि लॉस एंजल्स, ठीक है, मैसाचुसेट्स आपने सुना होगा, बोस्टन अलग आता है, जर्सी अलग है, न्यूयॉर्क अलग है। चलो थोड़ा डाउटफुल है, आंसर देखेंगे। वैसे आपने क्या लगाया है? पेंसिल्वेनिया ने घोषणा की थी भाई, ये सबको पता है, लेकिन पेंसिल्वेनिया यहां पर नहीं है, इसलिए मैं अभी आंसर नहीं दूंगा, ठीक है, इसलिए इसको अपन देखेंगे क्वेश्चन नंबर थर्टी को, बिल्कुल ठीक है, देखा जाएगा, बताया जाएगा।
आपको दिख नहीं रहा है भाई, इतना बड़ा बड़ा तो मैं दिखा रहा हूं जूम कर करके यार, दिखना चाहिए। हम्म तो यहां पर देखो हमने जो क्वेश्चन देखे ये वाले, यहां पर देखिए इसका आंसर बी होगा। ब्रुसेल्स हेडक्वार्टर है नाटो का, और जी ट्वेंटी का पहला शिखर सम्मेलन 2008 में वॉशिंगटन में हुआ था। यूनिफॉर्म सिविल कोड आर्टिकल 44 है आपका। अगला था आपका क्वेश्चन, यहां पर देखो सुमेलित करना था हमें और बताना था सबसे लंबा प्लेटफॉर्म जो आपका है, सबसे लंबे प्लेटफॉर्म की भी बात की गई है कि भाई सबसे लंबा प्लेटफॉर्म जो आपका है, ठीक है, बताना है। सबसे निम्नलिखित में से किस राज्य ने विश्व के सबसे बड़े प्लेटफॉर्म हुबली प्लेटफॉर्म कर्नाटक, ये तो आपको मालूम होगा, ठीक है, हुबली प्लेटफॉर्म जो आपका क्या है कर्नाटक, ये सभी लोग जानते हैं। निम्न में से कौन भारत के गणतंत्र दिवस 2023, 2023 के देखो 24 का नहीं पूछा, 23 का पूछ लिया, इसलिए जरूरी नहीं है कि करंट अफेयर्स अभी का पूछा जाए, एक साल पुराना भी पूछा जा सकता है, एक साल पुराना भी क्या है पूछा जा सकता है, याद रखिएगा। तो यहां पर मिस्र के राष्ट्रपति अब्दुल फतेह, ठीक है, आपने नाम सुना होगा, अब्दुल फतेह जो आपके हैं मिस्र के राष्ट्रपति आए थे। 33 का बी आंसर 2023 जो आपका रिपब्लिक डे है, इसके चीफ गेस्ट कौन थे आपके, मिस्र के प्रेसिडेंट थे। तो राइट आंसर आपका होगा इजिप्ट के प्रेसिडेंट आपका। इसके बाद ये देखो क्वेश्चन मैंने कितनी बार कराया है आपको कि सूडान में फंसे हुए भारतीय नागरिकों को निकालने के लिए सूडान क्राइसिस 2023 में जो आपका सूडान क्राइसिस हुआ, भारतीय नागरिकों को जो वहां फंसे थे निकालने के लिए ऑपरेशन कावेरी चलाया गया था। ऑपरेशन कावेरी उठा के देखिएगा, पहले के क्वेश्चन वहां पर मैंने कराया है कि ऑपरेशन कावेरी का संबंध है, एक क्वेश्चन ये मैंने कराए हुए हैं, ठीक है, पहले भी कराए हैं यदि आपने रेगुलर क्लास ली है कि ऑपरेशन कावेरी का रिलेशन किससे था आपका, सूडान में फंसे हुए, ठीक है, भारतीय नागरिकों को वहां से निकालने के लिए सूडान कॉन्फ्लिक्ट 2023 जो अब हुआ था उस दौरान ये ऑपरेशन कावेरी भारतीय वायुसेना का अभियान था, ठीक है, ऑपरेशन कावेरी, ठीक है, बिल्कुल गंगा नहीं है, गंगा यूक्रेन वाला था। अगला क्वेश्चन है आपका, भारतीय संसद के नए भवन को किसने बनाया? Which architects had designed the new building of the Indian Parliament? Bimal Patel, Bimal Patel, ठीक है, याद रखिएगा किसने बनाया, बिमल पटेल। पटेल साहब को याद रखेंगे, बिमल पटेल जो आपके हैं नए वास्तुकार हैं इंडियन पार्लियामेंट के, ठीक है, बिल्कुल यहां पर याद रखेंगे बिमल पटेल, बिमल पटेल ये आपका लिखा हुआ है। तो यहां पर देखो जो आपके आंसर हुए, यहां पर याद रखेंगे कर्नाटक है, इसके बाद मिस्र के राष्ट्रपति, ऑपरेशन कावेरी और आपका बिमल पटेल। आगे बढ़ेंगे, अगला क्वेश्चन है सीडीआरआई जो आपका है, सीडीआरआई के बारे में बात करेंगे, कॉलिशन फॉर द डिजास्टर, ठीक है, रेसिलेंट इंफ्रास्ट्रक्चर जो आपका है सीडीआरआई जिसको हम शॉर्ट में कहते हैं, इसके संबंध में सत्य कथन हमें यहां पर बताना है। यदि आपने इसके बारे में पढ़ा है पहले से तो अच्छी बात है, नहीं पढ़ा है तो और अच्छी बात है, यहां से आपको मालूम चल जाएगा कि व्हाट इज सीडीआरआई, कि सीडीआरआई क्या है, कौन सा कथन सही है। सीडीआरआई का भारत सदस्य है, बिल्कुल है, बिल्कुल भारत इसका क्या है, मेंबर है।
सही है बिल्कुल। यह एक यूएन एजेंसी है, ये भी सही है। इसका मुख्यालय पेरिस में नहीं है, नई दिल्ली में है और इसकी शुरुआत 2023 में नहीं हुई थी, बहुत पहले हुई थी। तो आंसर इसका बी होगा, एक और दो, भारत इसका सदस्य है, यह एक यूएन एजेंसी है। एक और दो राइट आंसर होंगे आपके, एक और दो आपके क्या होंगे, राइट आंसर होंगे। तो यहां पर करेक्ट आंसर आपका क्या हो जाएगा, बी, केवल एक और दो, एक और दो राइट आंसर हैं, बी आपका राइट आंसर होगा। बाकी जो आपका ये गलत है, मुख्यालय पेरिस में नहीं है, ठीक है, उसकी शुरुआत 2023 में नहीं, बहुत पहले आपकी हुई थी। विकल्पों में से चयन करना था तो आंसर यहां पर बी आपका हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, कृषि सूखा को कैसे परिभाषित करते हैं? कृषि सूखा यहां पर बताना, agriculture drought is defined as, कृषि सूखा को कैसे परिभाषित करते हैं, यानी कि एग्रीकल्चर ड्रॉट को कैसे डिफाइन किया जाता है बताएंगे। तो इसका राइट आंसर आपका होगा यहां पर निम्न मृदा आर्द्रता। यहां पर देखो लो सॉइल मॉइस्चर, ठीक है, जहां पर मिट्टी में सॉइल मॉइस्चर की क्या कमी है और एग्रीकल्चर की जाती है, वही आपका एग्रीकल्चर जो आपका ड्रॉट है, एग्रीकल्चर सूखा है, तो यहां पर बी आपका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है कि महासागर, यहां पर क्वेश्चन है आपका नेक्स्ट, महासागर किस शहर में भारतीय राष्ट्रीय महासागर सूचना सेवा केंद्र है? महासागर सूचना केंद्र हैदराबाद में है। कहां पर है गाइस? हैदराबाद में, पढ़ लीजिएगा। महासागर, ठीक है, भारतीय राष्ट्रीय Indian National Centre for Ocean Information Service, भारतीय राष्ट्रीय महासागर सूचना सेवा केंद्र कहां पर स्थित है आपका? हैदराबाद में है, याद रखिएगा हैदराबाद में है, ठीक है, हैदराबाद में है बिल्कुल। यहां पर आपको बताना है, तो इनके राइट आंसर आपको मिले, ठीक है, बी मिला सीडीआरआई के लिए निम्न मृदा आर्द्रता और जो आपका है भारतीय राष्ट्रीय महासागर सूचना सेवा केंद्र स्थित है कहां पर? हैदराबाद में। अगला क्वेश्चन है बा जो आपका याया तोसो झील, ये देखो पढ़ाया मैंने इसके बारे में, याया तोसो झील के बारे में मैंने आपको पढ़ाया भाई, जब लेक्स पढ़ाई थी इंडियन लेक्स, वहां पर मैंने आपको बताया था कि याया तोसो लेक, ये जो आपकी लेक है, झील है, तो याया तोसो लेक के बारे में अपन चर्चा करेंगे। तो यहां पर देखिए याया तोसो लेक जो आपकी है, यहां पर पढ़ेंगे इसको, यह लद्दाख में है, सही लिखा है। यह जैव विविधता अधिनियम के तहत लद्दाख का प्रथम विरासत स्थल है, बिल्कुल सही लिखा है। प्रथम विरासत स्थल है, बिल्कुल यहां पर सही लिखा है, ठीक है। और इसके बाद इसे पक्षियों का स्वर्ग भी कहते हैं, बहुत विविध प्रकार के पक्षी देखने को मिलते हैं। यह सतलज नदी के द्वारा सिंचित है, ये गलत है। चौथे को हटा दो, जहां पर चौथा होगा वो आंसर नहीं होगा, तीनों सही है, यानी कि सी आंसर होगा। एक दो तीन स्टेटमेंट सही है, चौथा गलत है, चौथा गलत है आपका, चौ, चार चौथा गलत है भाई, एक दो तीन सी आपका राइट आंसर है, एक दो तीन सी करेक्ट आंसर है, चौथा गलत है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है आपका नेक्स्ट, लकड़वाला समिति गरीबी आकलन उन्नीस सौ तिरानवे में बनी थी। गरीबी का आकलन पॉवर्टी एस्टिमेशन के लिए लकड़वाला समिति बनाई गई थी। अगला है आपका संयुक्त राष्ट्र महासभा द्वारा अपनाई गई मानव अधिकारों मानव अधिकारों की सार्वभौमिक घोषणा में निम्न में से कौन से अधिकार शामिल नहीं हैं?
कौन से अधिकार? देखा होगा तीस, ठीक है, जो आपके थर्टी बने हुए हैं, ठीक है, पूरे के पूरे राइट्स देखेंगे, आपने पढ़े होंगे, सार्वभौमिक घोषणा है जो, ठीक है, मानव अधिकारों की। तो यहाँ पर देखो आंसर जो आपका होगा, आय का अधिकार इसमें नहीं है, सम्मान, स्वतंत्रता, समानता, जीवन का अधिकार, उपयुक्त जीवन यापन स्तर की स्वतंत्रता, लेकिन सार्वभौमिक आधारभूत आय का अधिकार नहीं है। तो आंसर यहाँ पर आपका डी हो जाएगा, इकतालीसवें का डी आपका होगा। इसके बाद डब्ल्यूटीओ के अंतर्गत निम्नांकित में से कौन से अनुदान बॉक्स के रूप में विचार नहीं किया जाता? अभी देखो डिटेल में कराएंगे सब्जेक्ट वाइज, सारे टीचर्स सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग कराएंगे। अभी केवल आप लोग आंसर ले लीजिए, यहां से केवल आंसर यहां से ले लीजिए, याद रखिएगा, केवल आंसर ले लीजिए। फिर इसके बाद एवरी टीचर्स डिटेल एनालिसिस कराएगा अपने अपने सब्जेक्ट का, याद रखिएगा सारे टीचर। अभी केवल मैं आंसर आपको बता रहा हूं, ठीक है, याद रखें। तो राइट आंसर इसका होगा व्हाइट बॉक्स नहीं होता है, तीन बॉक्स बॉक्स होते हैं किसके पास? डब्ल्यूटीओ के पास, याद रखिएगा। Green, amber, red, green GAR, कौन सा GAR? Green, amber, red, white नहीं होता, व्हाइट बॉक्स अनुदान कुछ नहीं है किसके पास में? डब्ल्यूटीओ के पास में। तो राइट आंसर जो आपका होगा, ठीक है, राइट आंसर आपका होगा बयालीसवें का व्हाइट बॉक्स अनुदान, ये आपका किसके विकल्प के, डब्ल्यूटीओ के विकल्प के रूप में शामिल नहीं है। तो यहां से आंसर आपका होगा यायात्सो झील के बारे में आपका सी। इसके बाद लकड़ वाला गरीबी आकलन, संयुक्त राष्ट्र के सार्वभौमिक घोषणा मानवाधिकारों की, सार्वभौमिक आधारभूत आय का अधिकार नहीं होगा और व्हाइट बॉक्स अनुदान नहीं है किसका? डब्ल्यूटीओ का। अगला है गाइस, जलोढ़ मिट्टी के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन, ठीक है, सही है, बताना है। क्वेश्चन नंबर 43, जलोढ़ मिट्टी के बारे में आपने बहुत पढ़ा रखा है, बहुत ज्यादा आप जानते हैं किसके बारे में, जलोढ़ मृदा के बारे में। अब देखो जलोढ़ मिट्टी के बारे में यदि आप जानेंगे ज्यादातर तो देखो आपको मालूम होगा, ठीक है, जलोढ़ मृदा जो हमारी है, ठीक है, यहां पर स्टेटमेंट भी आपके हैं, उनसे आंसर आपको देना है। पहले यहां पर देख लें, इसमें रेत की मात्रा पश्चिम से पूर्व की ओर घटती है, सही लिखा है। पश्चिम में आपका क्या रेतीला एरिया जो आपके गंगेटिक प्लेन है, पश्चिम से पूर्व की ओर जाते हैं। इसके बाद नेक्स्ट आपका होगा रेड नहीं होगा भैया, व्हाइट बॉक्स नहीं होता है डब्ल्यूटीओ में, याद रखना, ठीक है। इसके बाद ये बांगर और खादर बिल्कुल सही लिखा है। ये मृदा देश के कुल क्षेत्रफल का 40% यानी जलोढ़ मिट्टी लगभग 40% भूभाग में पाई जाती है। इस मिट्टी में पोटास की मात्रा अधिक, फास्फोरस की मात्रा कम होती है। अब देखो यहां पर जो आपका है पोटास, फास्फोरस, ठीक है, देखो ये आपके उपस्थित होते हैं, ये कैस किससे आपकी भरपूर होती है? पोषक तत्वों से, इसलिए ज्यादातर उपजाऊ है। अब यहां पर आंसर हमें देना है, तो इसका देखो I think मेरे अकॉर्डिंग यहां पर जो आपका आंसर अभी थोड़ा सा एनालिसिस करेंगे, एक दो तीन चारों होगा। रेत की मात्रा पश्चिम से पूर्व की ओर कम होती है, पुरानी और नई जलोढ़ खादर बांगर पढ़ा होगा आपने, और ये लगभग 40% भूभाग में पाई जाती है, और इसमें पोटास भी होता है, सल्फर, लेकिन पोटास ज्यादा और सल्फर की मात्रा क्या होती है, कम होती है। तो यहां पर एक दो तीन चार ऑल राइट यहां पर आपके आंसर हो जाएंगे। पीएम कुसुम योजना का संबंध किससे है? कृषि सौर पंप व्यवस्था से है।
कृषि सौर पंप व्यवस्था, किसानों को सब्सिडी के द्वारा सौर पंप क्या करना, उपलब्ध कराना। सीधा सीधा आंसर था ए, ठीक है। कुसुम योजना, किसान सोलर पंप, बिल्कुल ए राइट आंसर। श्रम शक्ति सहभागिता दर को किस रूप में परिभाषित करते हैं? श्रम शक्ति सहभागिता दर को किस रूप में परिभाषित किया जाता है? तो बिल्कुल यहां पर बताएंगे। श्रम शक्ति की बात की गई है, नियोजित एवं नियोजन के इच्छुक का कार्यशील आयु जनसंख्या के प्रति अनुपात। नियोजित एवं नियोजन के इच्छुक का कार्यशील आयु जनसंख्या के प्रति अनुपात, इसी को हम श्रम शक्ति सहभागिता दर के नाम से जानते हैं। अगला क्वेश्चन है आपका, विश्व सामाजिक सुरक्षा report, world social security report कौन जारी करता है? इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन आईएलओ जिसे हम बोलते हैं। वर्ल्ड सोशल सिक्योरिटी रिपोर्ट किसके द्वारा? आईएलओ के द्वारा जारी की जाती है। तो यहां पर आंसर आपका होगा आईएलओ। बिल्कुल यहां पर क्या है? आईएलओ। भाई इतना बड़ा बड़ा जूम करके दिखा रहा हूं फिर भी नहीं दिख रहा आप लोगों को। हम्म तो यहां पर देखिए आंसर जो आपका होगा 43 का डी, इसके बाद 44 का ए, इसके बाद 45 का बी और 46 का आपका सी। अगला क्वेश्चन देखेंगे, निम्न में से कौन से कथन खराई ऊंट के संबंध में सही है? खराई ऊंट कभी देखा है आप लोगों ने? नहीं देखा है। देखना, गूगल मैप करके देखना, अभी एनालिसिस के बाद में गूगल मैप करके जरूर देखिएगा खराई ऊंट कैसे होते हैं, कैसे दिखते हैं। निम्न में से कौन सा कथन खराई ऊंट के संदर्भ में सही है? खराई ऊंट के संदर्भ में कौन सा कथन सही है यहां पर आपको बताना है। नहीं देखा है ना, अभी आपको मैं दिखाऊंगा, ठीक है। खराई ऊंट कहां पर है? गुजरात में पाया जाता है, लद्दाख में नहीं पाया जाता, गलत लिखा पहला स्टेटमेंट। गुजरात में मिलता, कच्छ एरिया है ना, देखा होगा कच्छ के गधे, ठीक है, खराई ऐसी कच्छ में गधे जो आपके हैं ना, ऐसे ऊंट पाए जाते हैं, खराई ऊंट। इनका नाम खारा, देखो अब कच्छ जो आपका एरिया है गुजरात वाला, सबसे ज्यादा नमक वहीं पर बनता है गुजरात में। खारेपन के कारण इसका नाम खराई पड़ा है, क्योंकि ये खारे क्षेत्र में क्या है रहता है, ठीक है, खारे क्षेत्र में रहता है। अपनी चरागाह तक पहुंचने के लिए समुद्र में ये लंबी दूरी तक तैरते हैं, बिल्कुल सही बात है। चरागाह की खोज में समुद्र में भी ये तैर जाते हैं, ये कैमल जो आपके हैं समुद्र में तैर जाते हैं। प्राचीन समय में इनका इस्तेमाल सिल्क रूट क्षेत्र में होता था। सिल्क रूट क्षेत्र कहां पर है यार? अलग है सिल्क मार्ग, ठीक है, यहां थोड़ी है गुजरात में। तो यहां पर आंसर जो आपका होगा, देखो पहला गलत है, चौथा गलत है, एक और दो और तीन जहां पर भी होंगे वही सही आंसर होगा, बी राइट आंसर होगा, दो और तीन। इनका नाम स्थानीय भाषा शब्द खारा और जिसका अर्थ नमकीन पड़ा है, और चरागाह तक पहुंचने के लिए समुद्र में लंबी दूरी तक चले जाते हैं, तो दूसरा और तीसरा सही है, तो बी आपका राइट आंसर होगा। गिनी गुणांक, ये देखो बहुत अच्छा है भाई, ये किसको मापता है? आय की असमानता को। इसमें जीरो से वन तक पॉइंट होते हैं। गिनी गुणांक जो कि लॉरेंज वक्र से ही निकला है, लॉरेंज वक्र की ही अवधारणा है गिनी गुणांक, गिनी कोफिशिएंट। ये आय की असमानता, इनकम इनइक्वालिटी को मेजर करता है, समाज में आय के असमानता के स्तर को मापता है, सही लिखा है। गिनी गुणांक जितना अधिक होगा असमानता उतनी कम, नहीं भाई, गिनी गुणांक जितना ज्यादा होगा, ये जीरो से एक के बीच में होता है, जिसका एक है ना, समझ जाओ वहां पर आय की असमानता बहुत ज्यादा है, तो जिसका गिनी गुणांक अधिक होगा असमानता, आय की असमानता उतनी ज्यादा होगी। बी गलत लिखा है। और ये लॉरेंज वक्र के प्रयोग से व्युत्पन्न, मतलब ये लॉरेंज वक्र से ही क्या है आपका निकला है। तो पहला और तीसरा सही है, पहला तीसरा सही है, तो पहला तीसरा कहां पर देखने को मिलेगा आपको? बी में। इसका भी बी सही है, इसका भी बी सही है, इसका भी क्या है? बी सही है, याद रखिएगा बी सही है। इसके बाद डिब्रू सैखोवा उद्यान कहां पर है? असम में। सीधा सा क्वेश्चन, डिब्रू सैखोवा एक आपका बायोस्फीयर रिजर्व भी है, और डिब्रू सैखोवा जैव उद्यान जो आपका क्या है बायोस्फीयर रिजर्व है, कहां पर है? असम में है, आप सभी लोग जानते हैं, छोटा सा है। डिब्रू सैखोवा कहां पर है आपका? असम में है, सभी को मालूम है। इसके बाद अगला था आपका अर्थ ओवरशूट दिवस संबंधित है, क्वेश्चन नंबर फिफ्टी, पचासवां प्रश्न जो आपका है अर्थ ओवरशूट दिवस। ठीक है, देखो अर्थ ओवरशूट का मतलब क्या है? संसाधन जो आपके हैं उनका हम इस तरीके से उपयोग करें कि इसका प्रतिकूल प्रभाव हमारे किस पर ना पड़े, पर्यावरण पर ना पड़े। लेकिन हम संसाधनों का जो नेचुरल रिसोर्सेस है इनका हम बहुत तीव्र गति से दोहन कर रहे हैं, जिससे हमारे पर्यावरण को क्या है, खतरा है, नुकसान है। तो अर्थ ओवरशूट दिवस संबंधित है पर्यावरण क्षरण से, कि संसाधनों के उपयोग से पर्यावरण जो आपका क्या क्षरण हो रहा है, ये किससे रिलेटेड है आपका, एनवायरमेंटल, ठीक है, डिकेड से। तो राइट आंसर ए होगा पचासवें प्रश्न का, पचासवें का। तो देखो क्वेश्चन नंबर 47 का राइट आंसर क्या हो जाएगा, दो और तीन, ठीक है, दो और तीन, तो यहां पर बी होगा। इसके बाद गिनी गुणांक का भी क्या होगा आपका, एक और तीन, तो बी हो जाएगा, ठीक है। डिब्रू सैखोवा असम में है और अर्थ ओवरशूट दिवस पर्यावरण क्षरण से आपका रिलेटेड है, तो पचासवें का आंसर आपका ए हो जाएगा। क्लियर गाइस, देखो सारे क्वेश्चंस मैं आपको बता रहा हूं इसलिए ताकि आप बहुत सही तरीके से इनको मैच कर लें। अगला प्रश्न आपका है भैया खिलौने वाला हल कहां मिला था, मालूम है हमें, खेलते थे जिससे, कौन, हड़प्पा के लोग, मिट्टी से बना खिलौने का हल मिला था हमें कहां से, बनावाली से। बनावली कहां पर है, हरियाणा में, Indus site, Banawali Indus site कहां पर है, हरियाणा में है। तो राइट आंसर आपका हो जाएगा बनावली। इंडस वैली सिविलाइजेशन में मिट्टी से बना टेराकोटा का हल जो मिला है बनावली से मिला, तो बना हुआ हल बनावली, कैसे याद रखेंगे, बना हुआ हल बनावली, सिंपल सा क्वेश्चन था। अगला क्वेश्चन है आपका, नवपाषाणिक पुरास्थल बुरुडी झारखंड के किस जिले में है? बुरुडी जो आपका बताना है किस जिले में है, ठीक है, बुरुडी जो आपका किस जिले में है, तो भाई हजारीबाग में नहीं है, सिमडेगा में नहीं है, जामताड़ा में नहीं है, कहां पर है फिर ये, कहां पर है आपको बताना, सरायकेला में है। तो इनमें से आंसर होगा उपरोक्त में से कोई नहीं, बावन का आंसर उपरोक्त में से कोई नहीं, क्योंकि ये सरायकेला में है।
कहां पर है ये? सरायकेला में है, याद रखिएगा, सरायकेला में है आपका, ठीक है। तो इसका डी आंसर होगा, डी आंसर आपका हो जाएगा, याद रखिएगा। इसके बाद देखो तिरपनवा क्वेश्चन है, इतिहास वाले सर आपको क्या करेंगे बताएंगे। तो यहां पर देखो आंसर प्रभावती गुप्त, देखो शासिका थी, एक क्वेश्चन आपका देखो ये भी है, ठीक है। प्रभावती गुप्त के बारे में क्वेश्चन किया गया भाई, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन। अब कुछ लोगों ने लगा दिया होगा प्रभावती गुप्त को क्या लगा दिया होगा कि ये गुप्त शासिका थी। प्रभावती गुप्त गुप्त शासिका नहीं थी दोस्त, ये गुप्त, ठीक है, राजकुमारी थी, मतलब गुप्त वंश में पैदा हुई थी, लेकिन इनका विवाह किनसे हुआ था? दक्कन के वाकाटक नरेश से हुआ था। वाकाटक नरेश कहां के? दक्कन के, जो आपके वाकाटक वंश के राजा थे उनसे इनका विवाह हुआ था, वाकाटक से। अब कुछ लोगों ने गुप्त नाम देखा तो लगा दिया भाई गुप्त वंश देखो पहले से लगा हुआ है। ये वाकाटक वंश की एक, ठीक है, सशक्त क्या थी, शासिका थी, याद रखिएगा। इनका विवाह जो हुआ था वाकाटक नरेश से हुआ था, तो राइट आंसर यहां पर क्या हो जाएगा आपका, ठीक है, वाकाटक वंश की शासिका थी। तो यहां पर आंसर हमने देखे खिलौने वाला हल बनावली, ठीक है, ये आपका जो आपका बुरुडी है सरायकेला में है, कहां पर है? सरायकेला में है। तिरपनवें क्वेश्चन का आंसर आपको हिस्ट्री वाले सर बताएंगे। और प्रभावती गुप्त कौन थी आपकी? वाकाटक वंश की प्रमुख शासिका, राजकुमारी गुप्त वंश की, लेकिन वाकाटक वंश की प्रमुख शासिका थी, सी आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है आपका संगम ग्रंथ, ठीक है, संगम ग्रंथ की चर्चा की गई है भाई। संगम काल पढ़ा होगा आपने, पांड चोल चेर जो आपका है संगम वंश जो आपका है पांड चोल चेर, इनका नाम बहुत सुना होगा आपने, साउथ का जो संगम वंश है, ठीक है। और इसके अलावा जो साउथ में आपके क्या थे, पांड चोल चेर थे, अलग थे। तो संगम काल जो आपका है, संगम काल का तोल कापियम ग्रंथ, तोल कापियम, ये तोल कापियर के द्वारा लिखा गया था, ठीक है। तोल कापियर जो आपके हैं ऋषि अगस्त के शिष्य थे, उनके द्वारा लिखा गया था। और ये ग्रंथ व्याकरण पर है आपका, ठीक है, किस पर है? व्याकरण पर है, प्राचीन व्याकरण पर लिखा गया ग्रंथ है तोल कापियर के द्वारा, जो कि ऋषि अगस्त के कौन थे, शिष्य थे, इनके द्वारा लिखा गया था। और ये व्याकरण यानी कि ग्रामर का ये ग्रंथ है, तो राइट आंसर आपका होगा व्याकरण। इसके बाद मुगल मनसबदारी व्यवस्था के सुचारू संचालन के लिए कौन उत्तरदायी था? मीर बख्शी। मीर बख्शी की सलाह पर ही मनसबदार क्या होते थे, रखे जाते थे। मनसबदार शब्द एक क्या अधिकारी, किसमें? मुगल प्रशासन व्यवस्था में। तो मीर बख्शी यहां पर आंसर हो जाएगा कि मुगल मनसबदारी व्यवस्था के सुचारू संचालन के लिए कौन उत्तरदायी था? मीर बख्शी, सी राइट आंसर आपका होगा। नाम सुना होगा आपने मीर बख्शी, बहुत चर्चा में, ठीक है। इसके बाद अगला क्वेश्चन जो आपका है, विजयनगर साम्राज्य की राजधानी किस नदी के किनारे थी? तो विजयनगर साम्राज्य की राजधानी हम्पी, और हम्पी विजयनगर साम्राज्य हरिहर और बुक्का ये दो भाई थे जिन्होंने संगम, संगम वंश, तुलुव वंश, सालुव वंश, अरबीडू वंश। विजयनगर साम्राज्य में जो आपके चार वंश हुए हैं, सबसे पहले संगम वंश, संस्थापक हरिहर और बुक्का, संगम वंश, सालुव वंश, तुलुव वंश और आरबीडू वंश। विजयनगर साम्राज्य की राजधानी थी हम्पी और ये थी आपकी तुंगभद्रा नदी के तट पर। तो राइट आंसर आपका होगा यहाँ पर तुंगभद्रा। तो यहाँ पर आंसर मिले तोलकप्पियम ग्रंथ व्याकरण पर है, मीर बख्शी मुगल मनसबदारी व्यवस्था और विजयनगर साम्राज्य की राजधानी हम्पी तुंगभद्रा नदी के तट पर। अगला क्वेश्चन है आपका, क्वेश्चन नंबर जो आपका है देखेंगे हम गाइस, ठीक है, यहाँ पर पेयर मैच करना है भाई, बहुत शानदार प्रश्न है इतिहास का, हिस्ट्री का बहुत अच्छा क्वेश्चन है आपका। तो भाई देखो सीधे सीधे आप देख के बता देंगे, जहेज महल, जहाज महल गयासुद्दीन खिलजी ने बनवाया था, हिंडोला महल होशंग शाह ने और लाल महल बलबन ने बनवाया था। बलबन का लाल महल, होशंग शाह का हिंडोला महल होशंग शाह और जहाज महल गयासुद्दीन किसका आपका खिलजी का। लाल दरवाजा महमूद सरकी ने बनवाया था। महमूद सरकी नाम सुना होगा आपने, महमूद सरकी ये गलत है, बीबी राजे ने नहीं बनवाया था, ठीक है, बीबी राजे ने नहीं, किसने, महमूद सरकी ने बनवाया था। तो ये डी आपका गलत हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, जहांगीर के समय का चित्रकार कौन नहीं था? ख्वाजा अब्दुल समंद नहीं था, मंसूर, मनोहर, अबुल हसन, ये नाम सुने होंगे आपने, उस्ताद मंसूर, मनोहर, अबुल हसन, ये सब जहांगीर के चित्रकार थे। ख्वाजा अब्दुल समंद ये आपका जहांगीर के दरबार का चित्रकार नहीं था। आप जानते हैं कि जहांगीर के दर जहांगीर के काल को चित्रकला का स्वर्ण युग कहते हैं। जहांगीर के बारे में कहा जाता है कि यदि किसी चित्र की कोई इमेज है, चित्र है, यदि उसकी आंखें, हाथ, पैर किसी अलग-अलग चित्रकार ने बनाए हैं तो जहांगीर देख करके बता देता था कि इसकी आंखें किसने बनाई है, हाथ किसने बनाया। मतलब जहांगीर भी एक कुशल क्या था, चित्रकार था, चित्रकला में निपुण था। अब्दुल शमंद ये इसके दरबार का चित्रकार नहीं है, बाकी मंसूर, मनोहर, अबुल हसन ये थे आपके। तो आंसर होगा ख्वाजा अब्दुल समद। अगला है आपका 1931 में कांग्रेस के किस अधिवेशन में मौलिक अधिकारों का प्रस्ताव, कितना सिंपल क्वेश्चन, कराची अधिवेशन 1931 का कराची अधिवेशन जिसमें मौलिक अधिकारों का प्रस्ताव क्या हुआ था, पारित हुआ था, कराची अधिवेशन। कराची अधिवेशन भैया याद रखिएगा, नाम सुना है सभी ने, कराची, ठीक है, याद रखेंगे। अगला क्वेश्चन है भैया, रैयतवाड़ी व्यवस्था, थॉमस मुनरो, आंख बंद कर दो आंसर लगा दो। रैयतवाड़ी व्यवस्था जिसमें भूमि का मालिक भूस्वामी होता था, लगान पे करता था, जमीन को रख सकता था, बेच सकता था, लगान नहीं देगा तो उसकी जमीन जब्त कर ली जाती थी। थॉमस मुनरो, ठीक है, आंसर आपका हो जाएगा। तो यहां पर हमें जो आंसर मिले, लाल दरवाजा गलत है, किसने बनवाया था, जौनपुर के सरकी, महमूद सरकी ने।
ठीक है, जहांगीर के समय का चित्रकार नहीं था। ख्वाजा अब्दुल समद, मौलिक अधिकारों का प्रस्ताव कांग्रेस के कराची अधिवेशन में और रैयतवाड़ी व्यवस्था थॉमस मुनरो। आगे बढ़ेंगे, अगले क्वेश्चन की ओर जाएंगे दोस्तों। अगला प्रश्न आपका है महात्मा गांधी से रिलेटेड न्यूज़पेपर। भाई गांधी जी का क्वेश्चन तो आना ही आना है, गांधी जी हमें हर जगह देखने को मिलेंगे, बिल्कुल मिलेंगे, क्यों नहीं मिलेंगे भाई, आजादी दिलाई है हमारे देश को भाई, हम सबको आजादी दिलाई है। तो यहां पर बताना है कि समाचार पत्र गांधी जी से रिलेटेड नहीं है, तो बता दीजिए भाई इंडियन मिरर नहीं है, इंडियन मिरर नहीं है आपका, ठीक है, याद रखिएगा इंडियन मिरर बिल्कुल भी आपका नहीं है, इंडियन मिरर गांधी जी से रिलेटेड नहीं है, बाकी सभी है। यंग इंडिया गांधी जी का है, ठीक है, हरिजन पत्रिका गांधी जी की है, इंडियन ओपिनियन गांधी जी का है, इंडियन मिरर गांधी जी का नहीं है, ठीक है, इंडियन मिरर गांधी जी का नहीं है, बात याद रखिएगा, बिल्कुल इंडियन मिरर नहीं है, तो बी आंसर। अमृतसर की संधि किसके बीच हुई थी? महाराजा रणजीत सिंह और चार्ल्स मैटकाफ के बीच हुई थी, लेकिन उस पर साइन किसके थे? लॉर्ड मिंटो के थे। किसके थे? लॉर्ड मिंटो के थे। तो आंसर होगा यहां पर लॉर्ड मिंटो, लॉर्ड मिंटो। हाँ भैया, इंडियन ओपिनियन भी गांधी जी का है, इंडियन ओपिनियन गांधी जी का है, इंडियन मिरर गांधी जी का नहीं है, ठीक है, अभी गूगल कर लो, इंडियन मिरर गांधी जी का नहीं है, ठीक है। अमृतसर की संधि महाराजा रणजीत सिंह और चार्ल्स मैटकाफ के बीच हुई थी, लेकिन साइन किसके थे उस पर? लॉर्ड मिंटो के थे, याद रखिएगा। तो लॉर्ड मिंटो यहां पर आंसर आपका हो जाएगा, ठीक है, लॉर्ड मिंटो आपका हो जाएगा, बिल्कुल याद रखिएगा। चलिए आगे बढ़ेंगे, अगला क्वेश्चन देखेंगे हम, नेक्स्ट नेक्स्ट पर आएंगे। निम्नलिखित में से कौन सी पुस्तक अंबेडकर द्वारा नहीं लिखी गई है? तो अंबेडकर द्वारा लिखी गई पुस्तक नहीं है सर्वेंट्स ऑफ इंडिया, ये आर के लक्ष्मण के द्वारा लिखी गई है। सर्वेंट्स ऑफ इंडिया नहीं है, आर के लक्ष्मण के द्वारा लिखी गई है, ठीक है। इसके बाद अगला क्वेश्चन है आपका, निम्नलिखित वाक्यों पर विचार कीजिए। ज्योग्राफी का प्रश्न आ चुका है, निम्नलिखित वाक्यों पर विचार करें। मुख्य भूमि भारत का अक्षांशीय देशांतरीय विस्तार लगभग 30 डिग्री है, बिल्कुल सही है। 8 डिग्री 4 मिनट से 37 डिग्री 6 मिनट उत्तरी अक्षांश, दोनों को घटाओगे तो लगभग 30 के आसपास आएगा। देशांतर में देखोगे तो वो भी लगभग कितना है, 30 के आसपास है। अड़सठ से संतानवे तो लगभग 30 वो भी है, सही लिखा है। गुजरात से अरुणाचल प्रदेश के बीच ढाई घंटे का अंतर है, सरासर गलत लिखा है। गुजरात और राज, गुजरात और अरुणाचल प्रदेश के बीच समय में कितने घंटे का अंतर है? दो घंटे का अंतर है। आपको पढ़ाया है कई बार, ढाई घंटे का अंतर नहीं है, ठीक है, दो घंटे का है। बयासी सही एक बटा दो पूर्वी देशांतर भारत की मानक समय रेखा है और इसी रेखा से भारत का समय निर्धारित होता है, सही है। तो भाई दूसरे को स्किप कर दो, जहां पर दूसरा मिले वो गलत हो जाएगा, बाकी सही है। तो देखो एक सत्य है, दो असत्य है, तीन सत्य है, चौथा सत्य है, तो आंसर आपका बी होगा। दूसरा स्टेटमेंट असत्य है, बाकी वन थ्री फोर सत्य हैं, ठीक है, बिल्कुल यहां पर याद रखिएगा। तो राइट आंसर, अब इस पेज में जो राइट आंसर मिले यहां पर इंडियन मिरर गांधी जी का नहीं है, अमृतसर की संधि लॉर्ड मिंटो, ठीक है। इसके बाद अंबेडकर की पुस्तक सर्वेंट्स ऑफ इंडिया नहीं है। और यहां पर असत्य कथन में जो आपका होगा, कथन में छाछठ का आपका बी हो जाएगा, छाछठ का आपका क्या हो जाएगा, बी हो जाएगा, याद रखिएगा गाइस। समझ में आ रहा है ना सभी को? देखिए जो भी क्वेश्चन है आपके होते जा रहे हैं और इसलिए बिल्कुल यहां पर आपको क्या करना है, आंसर देना है। चलिए आगे बढ़ेंगे, अगले क्वेश्चन की ओर जाएंगे। कर्क रेखा, अब देखो भाई कर्क रेखा से जुड़ा एक प्रश्न हर बार आता है, फिर से आ गया। कर्क रेखा वाला क्वेश्चन परेशान करने, सभी को परेशान करने आता है, फिर से आ गया। कर्क रेखा भारत को दो बराबर भागों में बांटती है, सही लिखा है। कर्क रेखा भारत को दो बराबर भागों में बांटती है, भारत के लगभग बीचों बीच आठ राज्यों से होकर के गुजरती है। भाई जूम कर दिया है तो अब तो दिखना चाहिए ना, देखो कितना जूम है आपको अब दिखना चाहिए, इतना बड़ा बड़ा है। भारत का पूर्व पश्चिम में अधिकतम विस्तार कर्क रेखा के साथ साथ है। कर्क रेखा भारत के अंतरराष्ट्रीय सीमाओं को दो हिस्सों में बराबर बांटता है, बिल्कुल नहीं, ठीक है। भारत में सबसे पूर्वी सबसे पश्चिमी बिंदुओं को जोड़ने वाली रेखा कर्क रेखा के उत्तर में स्थित है। अब यहां पर आपको बताना है कि इसमें से आंसर क्या देंगे, क्योंकि देखो यदि हम एक को लेके चलते हैं तो एक तो सही लिखा है आपका, एक सही लिखा है, और इसके बाद और सही कौन से लिखे हैं, तो देखो एक जो आपका है दूसरा तीसरा अंतरराष्ट्रीय सीमाओं को और अधिकतम विस्तार कर्क रेखा के साथ साथ है, ये गलत है। तो आंसर जो आपका होगा क्वेश्चन नंबर 67 जो आपका सड़सठवां प्रश्न है, इसका राइट आंसर आपका डी हो जाएगा। पहला सही है और आपका चौथा सही है, डी आपका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है कौन सा, ठीक है, यहां पर आपको बताना है कि कौन सा राज्य बांग्लादेश और म्यांमार के साथ सीमा साझा करता है। कौन सा राज्य बांग्लादेश और म्यांमार के साथ सीमा साझा करता है, यहां पर बताएंगे। देखो कौन सा राज्य है जो कि बांग्लादेश और म्यांमार दोनों के साथ सीमा साझा करता है। क्वेश्चन नंबर जो आपका है जल्दी से बताएंगे फटाफट गाइस। तो देखो भाई अरुणाचल प्रदेश में देखेंगे यहां पर मिजोरम बांग्लादेश के साथ सीमा मिलती है, किसकी किसकी मिलती है, अरुणाचल की, ठीक है, अरुणाचल आपका है, वेस्ट बंगाल है आपका, ठीक है, इसके बाद आपका मेघालय है, ठीक है, मिजोरम है, त्रिपुरा है। इसके अलावा म्यांमार के साथ अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड, मणिपुर और मिजोरम, तो दोनों में कॉमन क्या है, मिजोरम, तो राइट आंसर 68 का सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आपका है, ठीक है भाई, देखो उत्तर से दक्षिण की ओर, उत्तर से दक्षिण पश्चिमी घाटों को स्थानीय तौर पर किस नाम से जाना जाता है, ठीक है, नॉर्थ टू जो आपका साउथ है वेस्टर्न घाट, तो देखो सबसे ऊपर क्या है, सह्याद्री पर्वतमाला, जो कि पश्चिमी घाट, पश्चिमी घाट को हम सह्याद्री पर्वतमाला के नाम से जानते हैं, ठीक है। इसके बाद जहां पर दोनों मिलते हैं पश्चिमी और पूर्वी घाट, वहां पर नीलगिरी पहाड़ियां हैं। तो देखो सह्याद्री पर्वतमाला, नीलगिरी, इसके बाद अन्नामलाई, अन्नामलाई केरला में, और सबसे नीचे कन्याकुमारी से लगी पहाड़ियां कौन सी है, कार्डामम। तो सबसे ऊपर सह्याद्री और सबसे नीचे कार्डामम। तो सह्याद्री, नीलगिरी, अन्नामलाई, कार्डामम, बहुत बार ये क्वेश्चन मैंने आपको कराया है, याद रखिएगा, कई बार ये क्वेश्चन मैंने आपको कराया है। तो राइट आंसर यहां पर ए हो जाएगा। तो यहां पर जो हमें आंसर मिले, ठीक है, यहां पर आंसर मिले वन फोर मिला, मिजोरम मिला और आपका ए, सह्याद्री, नीलगिरी, अन्नामलाई और आपका कार्डमम, ये हमें आंसर मिला। अगला है गाइस, कौन सी नदी अरब सागर में नहीं मिलती है? सिंपल सा क्वेश्चन, साधारण सा प्रश्न है, बिल्कुल यहां पर बता सकते हैं कि अरब सागर में मिलने वाली नदियां नर्मदा है, ताप्ती है, माही है, सोन है। तो नर्मदा, ताप्ती, माही, सोन, साबरमती, ये सब अरब सागर में, कृष्णा नहीं मिलती है। कृष्णा कहां जाती है? बंगाल की खाड़ी में। साधारण सा क्वेश्चन था। कृष्णा कहां जाती है? बंगाल की खाड़ी में जाती है, ठीक है, बंगाल की खाड़ी में जाती है, याद रखिएगा, ठीक है, बिल्कुल। कहां जाती है? बंगाल की खाड़ी में। आम्र वर्षा, देखो कितनी बार ये क्वेश्चन कराया, केरल कर्नाटक में, ठीक है, प्री मानसून जो वर्षा होती है उसे हम आम्र वर्षा कहते हैं, केरल और कर्नाटक। इसके बाद अगला है आपका कथन कौन से सत्य हैं? तो एक को पकड़ लो, राजस्थान किसके उत्पादन में? राजस्थान जो आपका है किसके उत्पादन में? जो आपका है बाजरा के उत्पादन में अग्रणी है। लगभग देश का 48% बाजरा राजस्थान में होता है। तो देखो एक स्टेटमेंट हमने पकड़ लिया डी, कि डी बिल्कुल जो आपका है यानी चौथा बिल्कुल सही लिखा है। अब जिसके साथ चौथा होगा उसके साथ हम चलेंगे। तो यहां पर देखो चौथा किसके साथ है? चौथा आपका है कितनी जगह है? सी और आपका किसमें है? डी में है। तो देखो सी में क्या लिखा है, ठीक है, देखो यहां पर जो चौथा है यह एक कठोर फसल है जो बार बार के शुष्क दौर से निपट सकता है। ये तो मेरे को सही नहीं लग रहा भाई। भारत के पश्चिमी और मध्य भागों के गर्म और शुष्क जलवायु भाग में बाजरा रोपा जाता है, ये तो सही लिखा है। बारानी फसल होने के कारण राजस्थान में इसकी उत्पादकता कम है, तो तीसरा तो बिल्कुल गलत लिखा है। तीसरा जिसके साथ हो वहां तो अलग हो जाओ, तो तीसरा यहां पर गलत है, तो आंसर होगा डी, एक और चार, एक और चार सही होगा, डी राइट आंसर आपका हो जाएगा। एक और चार बिल्कुल सही है, ठीक है, एक और चार बिल्कुल आपका क्या सही लिखा है, याद रखिएगा, एक चार सही लिखा है। तो यहां पर आंसर जो हमें मिले, कृष्णा नदी अरब सागर में नहीं गिरती है, केरल कर्नाटक जो आपका है आम्र वर्षा। इसके बाद यहां पर आंसर आपका होगा बाजरा के लिए एक और चार, बहत्तरवें क्वेश्चन का। अगला लेके जाएंगे हम, अगला क्वेश्चन है, देखेंगे गाइस क्वेश्चन नंबर जो आपका है सेवेंटी थ्री, तिहत्तरवें प्रश्न पर चलते हैं। भाई भारत में शुष्क खेती उन प्रदेशों तक सीमित है, उन प्रदेशों तक जहां पर वर्षा 75 सेंटीमीटर से कम होती है, सीधा सीधा है, 75 सेंटीमीटर से क्या है कम होती है, सीधा सीधा आपको बताना है। जहां पर वर्षा क्या है 75 सेंटीमीटर से कम होती है, ठीक है, 75 सेंटीमीटर से वर्षा क्या होती है आपकी कम होती है, तो राइट आंसर सी हो जाएगा तिहत्तरवें का। अब देखो चौहत्तरवें क्वेश्चन में पूछा गया है 2011 जनगणना के अनुसार भारत में महिलाओं का अंतरराष्ट्रीय प्रवास, अंतरराज्यीय सॉरी प्रवास आखिरी आवासीय स्थान के अनुसार निम्न क्रम में है। सीधा सीधा क्वेश्चन है भाई, अंतरराज्यीय प्रवास, राज्य टू राज्य प्रवास जो आपका माइग्रेशन, आखिरी आवासीय स्थान के अनुसार आखिरी जो उनका आवास था किस क्रम में होगा? तो देखो पहला तो गांव से ही स्टार्ट करो, गांव से गांव, गांव से शहर और शहर से गांव और इसके बाद शहर से शहर, तो इसका आंसर आपका सी होगा। बेसिक जो है गांव से स्टार्ट होकर एंड होगा कहां पर? शहर में। गांव से गांव, गांव से शहर, शहर से शहर, फिर गांव से शहर और गांव शहर से शहर, मतलब लास्ट कहां पर जाएगा आपका? सिटी में जाएगा। तो यहां पर सी राइट आंसर आपका होगा। सी आपका क्या हो जाएगा? राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है आपका पचहत्तरवां, जनसंख्या आकार के आधार में निम्न में से कौन सा शहरी संकुलन का आरोही क्रम है? शहरी संकुलन का मतलब सबसे ज्यादा जनसंख्या, आरोही बढ़ता क्रम बताना है। एक को पकड़ लो यार, चेन्नई में सबसे ज्यादा होगी, तो देखो चेन्नई आपका दो जगह है, सबसे कम कहां पर होगी? अहमदाबाद में। बिल्कुल, तो सी मिल गया हमको, आंसर मिल गया, सी मिल गया, पकड़ लिया हमने, सी सही है। अहमदाबाद में सबसे कम, चेन्नई में सबसे ज्यादा। आरोही पूछता तो उल्टा कर देते, सी राइट आंसर होगा। इनमें से अहमदाबाद में सबसे कम और चेन्नई में आपका क्या है? सबसे ज्यादा। ठीक है, हाँ, अहमदाबाद शुरू कीजिए सी पर, ठीक है, चेन्नई पर ले जाकर खत्म कर दीजिए, तो राइट आंसर यहां पर जो आपका होगा क्या हो जाएगा? तो देखो जो क्वेश्चन पूछा गया 75 सेंटीमीटर से कम, ठीक है, प्रवासन गांव से गांव, गांव से शहर, शहर से गांव, गांव शहर से शहर, और 75 में आपका होगा अहमदाबाद, हैदराबाद, बेंगलुरु और आपका चेन्नई आपका हो जाएगा। तो ये आपके कितने क्वेश्चन हो गए? 75। आगे बढ़ेंगे हम। छिहत्तरवां क्वेश्चन पूछा गया था भाई कि संविधान में जो आपके हैं चुनाव आयोग यानी इलेक्शन कमीशन का प्रावधान ये कहां से लिया गया, ये पूछा गया है। इलेक्शन कमीशन का जो आपका प्रोविजन है ये कहां से लिया गया है बताना है, ये पूछा गया था आपसे। भाई देखो हमने पढ़ा है कि भारत में संसदीय शासन प्रणाली को अपनाया गया है, पार्लियामेंट गवर्नेंस सिस्टम इंडिया में अपनाया गया है, और पार्लियामेंट्री गवर्नेंस सिस्टम हमने कहां से लिया है? ब्रिटेन से लिया है। वैसे तो यार मुझे कहीं नहीं लिखा हुआ मिला है आज तक कि निर्वाचन पद्धति हमने ब्रिटेन से अपनाई है, ऐसा कुछ पढ़ा है क्या आपने? ये लिखा है कि भारत ने पार्लियामेंट्री गवर्नेंस सिस्टम कहां से लिया है? ब्रिटेन से लिया है, ये हमने पढ़ा हुआ है। बट ऐसा आपने पढ़ा है कहीं कि यूके से निर्वाचन सिस्टम को लिया गया है? I think, ठीक है, शायद तो नहीं पढ़ा होगा कि भारत में जो निर्वाचन प्रणाली है वो यूनाइटेड किंगडम से ली गई है। भारत की संसदीय प्रणाली कहां की है? ब्रिटेन की है, वो मैं मानता हूं। क्लियर? तो अब यहां पर देखो जो आपका आंसर होगा, तो देखिए मैं देखो दोनों तरफ जाऊंगा, यूके यदि इस तरीके से देखा जाए या उपरोक्त में से फिर कोई नहीं, यही होगा। आयरलैंड से हमने राज्य के नीति निर्देशक तत्व लिए हैं, ठीक है, आयरलैंड से राज्य के नीति निर्देशक तत्व, तो अमेरिका से हमने बहुत सारी चीजें फंडामेंटल राइट्स, ये सारी कुछ चीजें ली हुई हैं, लेकिन इलेक्शन कमीशन यूके ही होगा। तो भाई वही है, देखो यदि आयोग यूके आंसर देता है तो यूके की तरफ चले जाना, या उपरोक्त में से कोई नहीं, ठीक है, यूके आंसर देगा तो यूके की ओर चले जाना। अगला क्वेश्चन है भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के तहत, बहुत शानदार प्रश्न दो सौ उनचास, लगा दो आंसर।
यदि कोई, ठीक है, राष्ट्रीय महत्व का विषय जो कि राज्य सूची में है और राज्यसभा विशेष बहुमत यानी दो तिहाई बहुमत से, ठीक है, ये प्रस्ताव पारित करती है कि उस विषय पर कानून कौन बना सकता है, पार्लियामेंट, तो संसद यानी कि लोकसभा उस राज्य सूची के उस विषय पर कानून बनाने के लिए अधिकृत हो जाती है। ये आर्टिकल 249 में लिखा है। किसमें लिखा है? दो सौ उनचास में लिखा है। अगला क्वेश्चन है, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में यह उल्लेखित है कि राज्य के नीति निर्देशक तत्वों को किसी भी न्यायालय द्वारा लागू नहीं किया जा सकता? DPSP is not implemented by the court in article 37, अनुच्छेद 37। डीपीएसपी एसपी जो आपके directive principle and state policies हैं, ये आपके not implemented by the court article 37। सीधा सीधा क्वेश्चन था आपका। अगला क्वेश्चन है आपका, किस संशोधन अधिनियम के अंतर्गत, किस संशोधन अधिनियम के अंतर्गत अनुच्छेद 16 में चौदह फोर ए जोड़कर अनुसूचित जाति और जनजाति के लिए पदोन्नति प्रमोशन में आरक्षण, सीधा सीधा बता दो भाई, 77वां संविधान संशोधन हुआ था मेरे सामने उन्नीस सौ पंचानवे में, सी राइट आंसर होगा। 77वां संविधान संशोधन, राइट आंसर यहां पर क्या हो जाएगा? सी, सी आपका करेक्ट आंसर। तो इस पेज में जो हमें आंसर मिले दोस्तों, कौन सा मिला? एक आपका मिला यूनाइटेड किंगडम, एक मिला आर्टिकल 249, एक मिला हमें अनुच्छेद 37, एक मिला हमें 77वां संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ पंचानवे। ये हमें आंसर मिले यहां पर। ओके गाइस, चलिए आगे बढ़ेंगे। अगला है क्वेश्चन नंबर 80, 80 पर आ चुके हैं अपन, 80 नंबर पर 100 क्वेश्चन है हमारे, ज्यादा टाइम नहीं लगेगा, 10 मिनट में खत्म, टेंशन नहीं लेना, 10 मिनट में खत्म। ये देखो क्वेश्चन नंबर क्या 80 है आपका, किसके बारे में? ट्राई के बारे में। नाम सुना होगा, telecom regulatory authority of India, ठीक है, भारतीय दूरसंचार जो आपका प्राधिकरण है, टेलीकॉम रेगुलेटरी नियामक अधिकरण, ठीक है। अब यहां पर देखिए जूम कर दिया गया भैया, जूम है, ये देखो कौन सा कथन सही है, इसकी स्थापना उन्नीस सौ संतानवे में हुई थी, सही है, लिखा है। यह एक वैधानिक संस्था है, बिल्कुल, भारतीय दूरसंचार नियामक अधिनियम के तहत वैधानिक यानी कि स्टैचुरी बॉडी है, स्टैचुरी बॉडी है, सही लिखा है। इसकी स्थापना दर निर्धारण संशोधन सहित दूरसंचार, ये किसको रेगुलेट करती है? दूरसंचार में जो भी आपकी है, ठीक है, नियम बनाना, रेट फिक्स करना, यानी संचार के लिए ये क्या है काम करता है। इसका हेडक्वार्टर नई दिल्ली में है, मुंबई में नहीं है। चौथा गलत है, चौथे को छोड़ के तीनों सही है, तो आंसर होगा आपका बी, एक दो तीन सही है, वन टू थ्री सही है, केवल गलत है आपका कौन सा वाला, चौथा वाला, ठीक है, याद रखिएगा गाइस, ठीक है, बिल्कुल। तो यहां पर सही है आपका कौन सा है, एक दो तीन सही है, गलत है आपका कौन सा, चौथा गलत है, तो यानी कि आंसर होगा एक दो तीन। अगला क्वेश्चन है, भारत में पंचायती राज के लिए कौन कौन सी समितियां बनी थी? सारी की सारी हैं, बलवंत राय मेहता समिति, अशोक मेहता समिति, एल एम सिंघवी समिति, जीवी के राव समिति, अभी एक और बताई होती थोंगन समिति, पी के थोंगन।
एक और थी यहीं पर, वो नहीं है, चार लिखी है तो चारों की चारों सही है। बलवंत राय मेहता जिन्होंने त्रिस्तरीय पंचायत बोला, अशोक मेहता, ठीक है, अशोक मेहता जो आपके हैं, इनकी सिफारिशें। इसके बाद ठीक है, जीवी के राव समिति, एक थे थुंगन भाई साहब उनकी, और एक थे आपके सिंघवी भाई साहब उनकी। उपरोक्त सभी सही आंसर डी ऑल आपका हो जाएगा। आगे बढ़ेंगे। सुशासन दिवस भाई साहब अटल बिहारी वाजपेयी जी की स्मृति में सुशासन दिवस 25 दिसंबर को मनाते हैं। सुशासन दिवस अटल बिहारी वाजपेयी जी की स्मृति में 25 दिसंबर को सुशासन दिवस मनाते हैं। सीधा सीधा क्वेश्चन, सीधा सीधा प्रश्न आपका था, तो यहां पर आंसर आपके मिल गए गाइस। कौन कौन से आंसर मिले हैं? आंसर मिले हैं आपके एक दो तीन, इसके अलावा उपरोक्त सभी और सुशासन दिवस मिला है हमें 25 दिसंबर को। इसके बाद अगला क्वेश्चन देखेंगे, क्वेश्चन नंबर जो आपका 83, कैग का क्वेश्चन आ गया भैया। कैग, कैग वाला क्वेश्चन, कैग के बारे में आपने पढ़ा है, Comptroller and Auditor General of India, Bharat का नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक की बात की गई है। कैग, कैग के बारे में क्वेश्चन किया गया, बताना हमें कैग के बारे में। कैग जो आपका है बताएंगे गाइस। अब देखो लिखा है कौन सा कथन सही नहीं है, किसके बारे में? कंट्रोलर एंड ऑडिटर जनरल के बारे में कौन सा कथन सही नहीं है? इनके कार्यकाल के प्रशासनिक खर्च संसद के मत के अधीन है, बिल्कुल नहीं है, संसद के मत के अधीन नहीं है भैया। कैग कौन होता है? ठीक है, Comptroller and Auditor General of India, Bharat का नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक, तो इनके खर्चे संसद के अधीन नहीं होते हैं। बिल्कुल 148 से एक सौ इक्यावन तक इनके संबंध में प्रावधान किए गए हैं। अपने पद छोड़ने के बाद, यह सही लिखा है कि कैग अपने पद से मुक्त होने के बाद किसी अन्य पद को धारण नहीं कर सकता है, चाहे वो केंद्र या राज्य के अधीन हो, नहीं कर सकता, बिल्कुल सही लिखा है। और इसको हटाने की प्रक्रिया जिस तरीके से सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश को हटाते हैं, कदाचार एवं अक्षमता के आधार पर या दुर्व्यवहार एवं अक्षमता के आधार पर, सेम प्रोसीजर है। तो एक गलत है और दो तीन सही है, तो आंसर होगा केवल एक, ए आंसर आपका हो जाएगा। गलत पूछा था तो आंसर यहां पर ए होगा क्योंकि पहला गलत है। हाँ भाई पहला गलत है ना, रॉन्ग पूछा है ना, कौन सा कथन सही नहीं है, तो पहला ही गलत है, बाकी दो तीन सही है, तो आंसर क्या होगा? केवल एक, केवल एक, ठीक है, केवल एक, यानी ए आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, देखो अब देखो आपको स्वतंत्रता मिली है, आर्टिकल 19 के तहत आपको छह प्रकार की स्वतंत्रताएं दी गई हैं। ठीक है, आपको मालूम होगा कि आर्टिकल 19 है आपका, उसके तहत आपको छह प्रकार की स्वतंत्रताएं मिली हैं। घूमने की, ठीक है, बोलने की अभिव्यक्ति, बोलने की, आवागमन की, ठीक है, सम्मेलन करने की, शांतिपूर्वक, हथियार लेके नहीं लड़ना है, कहीं भी बसने की स्वतंत्रता, ये सारी, और आजीविका, व्यवसाय की स्वतंत्रता, ये छह स्वतंत्रताएं आपको मिली हैं। लेकिन ठीक है, इन पर प्रतिबंध लगाया जा सकता है किन परिस्थितियों में? जब सवाल हो देश या राज्य की सुरक्षा का, जब सवाल हो किसी के मानहानि का, किसी को आप गाली गलौज कर रहे हैं, जब सवाल हो कि आप राजद्रोह यानी कि देश के अगेंस्ट, ठीक है, गलत भाषण दे रहे हैं, या सार्वजनिक व्यवस्था को आप डिस्टर्ब कर रहे हैं, इन सारी परिस्थितियों में खत्म कर सकते हैं। तो उपरोक्त सभी आपका आंसर होगा। तो यहां पर इस पेज में हमें आंसर मिले उपरोक्त सभी चौरासी का और 83 का मिला केवल एक, यानी कि ए, ए राइट आंसर हमें मिला, ए राइट आंसर मिला। गाइस देखो, पढ़ा आप सभी ने अच्छे तरीके से, पॉलिटी आपने पढ़ी है, बिल्कुल अच्छे तरीके से आप जानते हैं, सभी को मालूम है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ेंगे, अगले क्वेश्चन की ओर जाएंगे। क्वेश्चन नंबर 85 है आपका। 85 बहुत शानदार क्वेश्चन है भाई, सीधे सीधे बता दे रहा हूं। पेसा एक्ट जो आपका है, पेसा एक्ट, ठीक है, जो आपके हैं पेसा एक्ट पढ़ा होगा आपने। पंचायती राज अधिनियम जो आपका विस्तार है किसके लिए? एससी एसटी के लिए। पेसा एक्ट जिसे हम बोलते हैं, ये भूरिया समिति की रिकमेंडेशन थी। पेसा अधिनियम जो आया पंचायतों में, ये किसकी रिकमेंडेशन थी? भूरिया समिति की। आगे बढ़ेंगे, दूसरी पंचवर्षीय योजना जो कि 1956 से 61 तक के लिए थी, दूसरी पंचवर्षीय योजना का मोटिव था औद्योगिक क्षेत्र। पहली पंचवर्षीय योजना में कृषि और उससे संबंधित क्षेत्र को बढ़ावा दिया गया, दूसरी में औद्योगिक क्षेत्र को बढ़ावा दिया गया। 1956 से इकसठ पीसी महालनोबिस ने इसका मॉडल तैयार किया था। शहरी क्षेत्रों में गरीबी के आकलन का आधार किस सूचकांक को माना जाता है? तो औद्योगिक श्रमिकों का उपभोक्ता मूल्य सूचकांक। उद्योगों में जो श्रमिक काम कर रहे हैं उनके उपभोक्ता मूल्य सूचकांक से ही शहरी क्षेत्रों में गरीबी का मापन करते हैं। डी राइट आंसर होगा। भारत किस फसल का सबसे बड़ा उत्पादक और उपभोक्ता है? विश्व में सबसे ज्यादा भारत दाल उत्पादित करता है, सबसे ज्यादा खाता है दलहन का। दलहन का अठासीवें प्रश्न का आंसर होगा दलहन का भारत सबसे बड़ा उत्पादक और उपभोक्ता देश है। चाय होता तो चाय के लिए हो जाता, चाय का उत्पादक और उपभोक्ता, लेकिन चाय नहीं, यहां पर क्या है? दलहन है। तो दलहन का सबसे बड़ा उत्पादक और क्या है? उपभोक्ता देश है, याद रखिएगा। तो यहां से जो हमें आंसर मिले इस पेज में क्या क्या मिला गाइस, देख सकते हैं, ठीक है। भूरिया समिति पेसा अधिनियम के लिए, दूसरी पंचवर्षीय योजना का मेन टारगेट औद्योगिक क्षेत्र, इसके बाद शहरी क्षेत्रों में गरीबी का आकलन, औद्योगिक श्रमिकों का उपभोक्ता मूल्य सूचकांक, और भारत में सबसे ज्यादा, ठीक है, उत्पादन और कंजम्पशन किसका? दलहन का, यानी कि पल्सेस क्रॉप्स का। चलिए गाइस आगे बढ़ेंगे। क्वेश्चन आपके ज्यादा नहीं बचे, बस थोड़े से बचे हैं, सब्र रखिए, बिल्कुल सब्र का फल मीठा होता है, बिल्कुल यहां पर आपको बताना है, ठीक है, बिल्कुल बता सकते हैं कौन सी नगद फसल नहीं है। नकदी फसल जिनका उद्देश्य उगाओ, बेचो, पैसा कमाओ, तो यहां पर ज्वार नहीं है, ठीक है, कौन सी नहीं है? ज्वार नकदी फसल नहीं है।
गन्ना, तंबाकू, मूंगफली, कपास, जूट, पटसन, ये सब जो आपके हैं क्या नकदी फसल है। यहां पर जो आपका नहीं है, ठीक है, दाल आपका क्या है, जो आपका ज्वार है ये नहीं है। इसके बाद सतत विकास, देखो सतत विकास यानी पूरा विकास, याद रखिए सतत विकास यानी पूरा विकास, ये शब्द आया था 1987 में, अठारह जो आपका उन्नीस सौ सतासी में, ठीक है, ब्रंटवर्थ कमीशन के तहत यह शब्द गढ़ा गया था, जिसका मतलब था सामाजिक आर्थिक पर्यावरणीय विकास। तो यहां पर शामिल होगा उपरोक्त सभी, पारिस्थितिकी विकास, सामाजिक सांस्कृतिक विकास, आर्थिक विकास, यानी क्या हो जाएगा डी, ठीक है, डी आपका हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, जोहान्सबर्ग में सतत विकास सम्मेलन किस वर्ष हुआ था? 2002 में। जोहान्सबर्ग जो कि कहां पर है? दक्षिण अफ्रीका में है। सतत विकास सम्मेलन 2002 में हुआ था, पढ़िएगा उठा करके, सतत विकास, ठीक है, 2002 में। सतत विकास का अगला क्वेश्चन है, सतत विकास क्या है? फिर से वही क्वेश्चन रिपीट हो गया, वैसे ही वो था। सतत विकास क्या है? आर्थिक विकास, पर्यावरणीय विकास, सामाजिक विकास, यानी कि उपरोक्त सभी। तो 92 का आंसर भी क्या हो जाएगा? डी, उपरोक्त सभी, ठीक है, उपरोक्त सभी यहां पर याद रखिएगा, ठीक है, बिल्कुल राइट आंसर यहां पर देखिए, सतत विकास क्या? आर्थिक विकास, पर्यावरणीय विकास, सामाजिक विकास, उपरोक्त सभी, आंसर आपका डी हो जाएगा। तो यहां पर आंसर जो हमें मिले, नकदी फसल ज्वार नहीं है, सतत विकास निर्धारण के लिए सूचकांक सभी, जोहान्सबर्ग सतत विकास सम्मेलन 2002 में हुआ था। सतत विकास क्या है? आर्थिक विकास, पर्यावरणीय विकास, सामाजिक विकास, यानी कि आंसर डी हो जाएगा। नेक्स्ट आपका है क्वेश्चन, देखिए यहां पर देखेंगे पेयर मैचिंग का भी प्रश्न है और नॉर्मल भी है। एक तो क्वेश्चन सतत विकास पीछा नहीं छोड़ रहा है, एक और क्वेश्चन आ गया भाई कि सतत विकास कब अस्तित्व में आया था? ब्रंटवर्थ कमीशन 1987 में आया था। 93 का आंसर आपका बी होगा। ब्रंटवर्थ कमीशन कब आया था आपका? 1987 में, तो 93 का आंसर आपका क्या हो जाएगा? बी, ठीक है, बी आपका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, भारत में आर्थिक सुधार की प्रक्रिया कब शुरू हुई थी? 1990 में। 1992 में, 1992 में देखा होगा, 1990 के बाद दो साल के लिए एक एक साल की पंचवर्षीय योजनाएं आई थी, सभी लोग जानते हैं, दो साल के लिए 90 से 91, 91 से 92, फिर पंचवर्षीय योजना फाइव इयर्स के लिए हो गई थी। तो भारत में आर्थिक सुधार की प्रक्रिया 1990 से स्टार्ट हुई थी, तो 94 का आंसर आपका होगा ए, 1990। एक आपका क्वेश्चन है पेयर मैचिंग वाला, ये तो बहुत सिंपल क्वेश्चन है, एक आंसर पकड़ लो पूरा बन जाएगा। कैसे? देखो, मूल विभेद का मतलब है भूमि एकाधिकार और भूमि सुधार का मतलब है चकबंदी, भूमि की चकबंदी। तो देखो भूमि सुधार, भूमि की चकबंदी, बी का आप देखेंगे चौथा, बी का चौथा केवल आपका एक ही जगह है, कहां पर है? ए आंसर में है, ठीक है। भूमि सुधार, यहां पर जो आपका बी का चौथा भूमि की चकबंदी, मूल विभेद भूमि का एकीकरण तीसरा, गरीबी दुष्चक्र रेगनस नर्क से और आईबीआरडीए, आईबीआरडीए जो कि आज डब्ल्यूबी आपका वर्ल्ड बैंक कहलाता है, ब्रेटन वुड कॉन्फ्रेंस का परिणाम है ब्रेटन वुड्स। या डी का पकड़ लो तो डी का दूसरा केवल एक ही जगह मिलेगा। ये देखो डी का दूसरा एक ही जगह, एक को पकड़ लो जो आपको मालूम है आंसर मिल जाएगा। तो ए आंसर इसका होगा, ए, ए आपका राइट आंसर हो जाएगा, याद रखिएगा, ठीक है। ए आपका करेक्ट आंसर होगा, केवल एक पकड़ लीजिए, IBRDA, IBRDA international bank for, ठीक है, रीडेवलपमेंट, अंतरराष्ट्रीय पुनर्निर्माण बैंक जो आपका है मालूम होगा सभी को, जिसे हम वर्ल्ड बैंक कहते हैं, किसका परिणाम है? ब्रेटन वुड कॉन्फ्रेंस का। तो डी का दूसरा केवल एक ही जगह देखो तो आंसर आपका ए हो जाएगा। ऐसे आप पकड़ सकते थे। क्लियर गाइस? तो यहां पर देखिए जो आपका है आंसर हमें यहां पर मिले, ठीक है। देखो सतत विकास शब्द अस्तित्व में आया था 1987 में, भारत में आर्थिक सुधार प्रक्रिया 1990 में, और यहां पर आंसर जो आपका होगा ए, ठीक है। मूल विभेद, भूमि, ठीक है, का एकाधिकार, भूमि सुधार, चकबंदी, गरीबी दुष्चक्र, रैगनर नक्शे, आईबीआरडी, ब्रेटन वुड्स। अगला है आपका भाई साइंस के क्वेश्चन, बिल्कुल हलवा है, खा लोगे यार पकड़ के, वैसे भी कुछ नहीं पूछा गया है, बिल्कुल सिंपल। कई बार ये क्वेश्चन मैंने आपको कराए हैं, वही पूछ लिए गए हैं सीधे सीधे, पहले भी जो कराए थे वही है। ध्वनि तरंगों के दो क्रमागत संपीड़न और विरलन के बीच की दूरी को, ध्वनि तरंगों के दो क्रमागत जो आपके संपीड़न और विरलन है, इनके बीच की दूरी को हम तरंग दैर्ध्य कहते हैं। बताया है ऊपर नीचे वेव चलती है, इनके बीच की दूरी वेवलेंथ यानी तरंग दैर्ध्य कहलाती है। क्या कहलाती है? तरंग दैर्ध्य। क्या कहते हैं इसे? वेवलेंथ कहते हैं। तो राइट आंसर आपका सी होगा। अगला क्वेश्चन है प्रतिध्वनि का कारण क्या है? ध्वनि किसी स्रोत से निकलकर जब किसी परावर्तक सतह से टकराती है तो टकरा करके वापस अवरोध से टकराती है तो वापस लौट आ जाती है, इसी को हम क्या कहते हैं? इको, प्रतिध्वनि। तो प्रतिध्वनि का कारण क्या है? ध्वनि का परावर्तन। क्या है? ध्वनि का परावर्तन यानी रिफ्लेक्शन ऑफ साउंड, ये इसका कारण है। प्रकाश वर्ष किसकी इकाई है? दूरी की। कितनी बार पढ़ा? प्रकाश द्वारा एक वर्ष में तय की गई दूरी को हम क्या कहते हैं? प्रकाश वर्ष कहते हैं, लाइट ईयर के नाम से जानते हैं। अगला क्वेश्चन है निम्न में से कौन निर्वात में नहीं गमन कर सकता? तो ध्वनि तरंगें, ध्वनि निर्वात में नहीं चल सकती, आपको मालूम है ना। ध्वनि एक अनुदैर्ध्य यांत्रिक तरंग है और जिसको संचरित होने के लिए माध्यम की आवश्यकता होती है, तो ध्वनि तरंगें जो आपकी हैं, ठीक है, माध्यम के बिना नहीं चलती, यानी कि निर्वात में नहीं चलेंगी। कौन? ध्वनि तरंगे। सी आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, ये थोड़ा सा अलग टाइप का था लेकिन पढ़ते दिए से आप। रेडियो वाहक यानी कि रेडियो तरंगों पर किसी सूचना के अध्यारोपण, जब कोई इंफॉर्मेशन किसी रेडियो तरंग के माध्यम से प्रसारित की जाती है, ठीक है, कोई भी इंफॉर्मेशन वाहक रेडियो तरंगों पर किसी सूचना के अध्यारोपण की प्रक्रिया, इसे हम क्या कहते हैं? मॉड्यूलेशन कहते हैं। क्या कहते हैं इसको? मॉड्यूलेशन के नाम से जानते हैं। तो यहां पर बी आंसर होगा। क्या कहते हैं इसको? मॉड्यूलेशन। बिल्कुल, क्या कहा जाता है? मॉड्यूलेशन। तो गाइस यहां पर जो आपके आंसर मिले हमें, ध्वनि तरंगों के संपीड़न के बीच तरंग दैर्ध्य कहते हैं, प्रतिध्वनि का कारण ध्वनि का परावर्तन, प्रकाश वर्ष दूरी की इकाई है, निर्वात में गमन नहीं कर सकती ध्वनि तरंगे और वाहक तरंगों पर किसी सूचना के अध्यारोपण को हम क्या कहते हैं? मॉड्यूलेशन कहते हैं। तो गाइस ये था आपका पेपर, ये पीडीएफ आपको मिल जाएगा मेरे टेलीग्राम चैनल पर। मेरा टेलीग्राम चैनल है ब्राजेंद्र सर टेक्स्ट बुक, उसको ज्वाइन कर लीजिएगा। एक घंटे में पूर्ण सटीक एनालिसिस, पांच छह क्वेश्चन आपके बचे हुए हैं, ठीक है, वो भी आपके बता दिए जाएंगे। तो बिल्कुल गाइस जुड़िए सुपर कोचिंग टेक्स्ट बुक के साथ। जैसा कि आपने सुना कि पेपर लीक हुआ, उस पर ध्यान मत दो भाई, हुआ है तो अगेन एग्जाम होगा, सरकार उन पर एक्शन लेगी, लेकिन ये पेपर पूछा गया है, ये पेपर एक मॉडरेट पेपर है आपका, ज्यादा ऐसे क्वेश्चन नहीं है, लेकिन थोड़ा सा हमें स्टैटिक्स पर भी क्या करना होगा गाइस, फोकस करना होगा, ध्यान देना होगा। स्टैटिक्स पर भी क्या करना होगा, ध्यान देना होगा, याद रखिएगा। टेलीग्राम जो मेरा है ब्राजेंद्र सर टेक्स्ट बुक, उस टेलीग्राम को ज्वाइन कर लें, ठीक है, ज्वाइन कर लीजिएगा, वहां से आपको ये पीडीएफ गाइस क्या है मिल जाएगा। तो चलिए गाइस आज के सेशन को यहीं पर एंड करते हैं। सभी लोग सुपर कोचिंग टेक्स्ट बुक के साथ जुड़ें, हमारे चैनल को, यूट्यूब चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब भी करें। मिलेंगे गाइस अगले सेशन में, यानी कल मुलाकात होगी। सभी को नमस्कार, जय हिंद।